हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग fourth lecture plant growth development chapter का। ये प्लांट फिजियोलॉजी का लास्ट चैप्टर है और इस चैप्टर में हम लोग अभी फोर्थ लेक्चर में फोटोपीरियोडिज्म, वर्नलाइजेशन और डॉर्मेंसी, ये तीन टॉपिक्स को कवर करेंगे। मैंने ऑलरेडी आपको बेटा प्लांट हार्मोन अपने थर्ड और सेकंड लेक्चर में पढ़ाया है और ग्रोथ का टॉपिक जो है आपको मैंने फर्स्ट लेक्चर में पढ़ाया है। ये आपको प्लेलिस्ट में ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। इसके अलावा मैंने बेटा आपको प्लांट फिजियोलॉजी के तीन चैप्टर और पढ़ा दिए हैं, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट, इसके अलावा हमने पढ़ा है हमारा फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन। तो आप उन लेक्चर्स को भी देख सकते हैं, जो आपको टॉपिक्स हैं उनकी डिटेल जानिए। एनसीईआरटी पढ़िए, मेन मैं बोलता हूँ बेटा बार बार एनसीईआरटी पढ़िए, है ना, एनसीईआरटी पढ़िए और नोट्स बनाइए और याद करिए, क्लियर। उसके अलावा आप क्वेश्चंस कहाँ से कर सकते हैं? क्वेश्चंस करने के लिए सबसे पहले प्रीवियस ईयर, और कितना प्रीवियस ईयर काम का है, लास्ट सिक्स सेवन ईयर तक का प्रीवियस ईयर पहले बनाइए, देखिए उसके क्वेश्चन बन रहे हैं कि नहीं, तब आप पीछे जाइए। क्योंकि बहुत सारा इस चैप्टर में क्या था, पहले बेटा प्लांट मूवमेंट के क्वेश्चंस भी आते थे, जैसे टर्गर मूवमेंट हो गई, नेस्टिक मूवमेंट हो गई, उसके अब क्वेश्चंस नहीं आते, ठीक है। तो हम उन टॉपिक्स को नहीं करने वाले हैं जिनके क्वेश्चन नॉर्मली नहीं आते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का लेक्चर और पढ़ते हैं topic photoperiodism. Photoperiodism topic क्या है इसको समझेंगे, पर सबसे पहले मैं आपसे एक, एक क्वेश्चन पूछूंगा बेटा। आपने ऐसा देखा है कि बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल एक पर्टिकुलर सीजन में हमें मिलते हैं, मतलब एक सीजन होता है उसी सीजन में वो फ्रूट और वेजिटेबल मिलते हैं। जैसे अभी तो क्या टाइम हो गया बेटा, स्टोरेज का टाइम हो गया ना, मतलब अब तो क्या होता है सब कुछ स्टोर कर लेते हैं हम लोग, तो कोई भी फ्रूट कोई भी वेजिटेबल कभी भी मिल जाता है। लेकिन पहले क्या होता था, पहले क्या होता था कि पर्टिकुलर सीजन में, जैसे मान लो विंटर में ये वाला वेजिटेबल या फ्रूट मिलता था और समर में ये वाला फ्रूट और वेजिटेबल मिलता था। अब ये समर और विंटर एक्चुअल में आ, मैं ये बोलूंगा कि डे लेंथ की बात कर लेते हैं, मतलब विंटर में डे लेंथ क्या होती थी, छोटी होती थी, तो उस समय क्या होता था, उस डे लेंथ के थ्रू कुछ प्लांट फ्लावर करते थे और वो फ्रूट बन जाता था। तो फोटोपीरियोडिज्म उससे रिलेटेड है। एनसीईआरटी इस टॉपिक को ऐसे कहती है कि ऐसे स्टार्ट करती है, वो ये बोलती है बेटा कि हमारे पास हमने इंटरनल हार्मोन्स पढ़ लिए जो प्लांट में ग्रोथ को कंट्रोल करते हैं। नाउ हम क्या पढ़ने वाले हैं, कुछ ऐसे एक्सटर्नल पैरामीटर्स पढ़ेंगे जो प्लांट में कुछ पर्टिकुलर टाइप के डेवलपमेंट कंट्रोल करते हैं। मतलब जैसे हम ये कहेंगे कि लाइट का जो ड्यूरेशन है उससे प्लांट में क्या-क्या चीजें हो सकती हैं, उस टॉपिक को फोटोपीरियोडिज्म हम कहते हैं, ठीक है, फोटोपीरियोडिज्म कहते हैं। तो फोटोपीरियोडिज्म क्या है, बेसिकली ये एक रिक्वायरमेंट है लाइट की, जिसे हम फोटो पीरियड कह रहे हैं, मतलब एक ड्यूरेशन ऑफ एक्सपोजर की बात कर रहे हैं। तो अगर मैं डिफाइन करूं।
मैं इसको डिफाइन करूं what is photoperiodism, तो मैं ये बोलूंगा बेटा, मैं ये बोलूंगा in some plants, not all, in some plants हमारे पास फ्लावरिंग, फ्लावरिंग किस पे डिपेंड है? Flowering depend on, depend on exposure, exposure of, exposure of light और बेसिकली उसकी ड्यूरेशन। तो यहां पर एनसीईआरटी दो चीजें कहती है, नॉट ओनली एक्सपोजर, ना सिर्फ एक्सपोजर बट उसकी क्या इंपॉर्टेंट है, ड्यूरेशन इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट। और क्या इंपॉर्टेंट है, duration is also important. Duration भी हमारे पास इंपॉर्टेंट है, ड्यूरेशन भी हमारे पास क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो हम ये कहना चाह रहे हैं, हम ये कहना चाह रहे हैं कि फोटोपीरियोडिज्म है क्या एग्जैक्टली। फोटोपीरियोडिज्म क्या है कि लाइट की ड्यूरेशन, लाइट की ड्यूरेशन या लाइट की वजह से फ्लावरिंग पे कुछ इंपैक्ट आ रहा है, उसको हम फोटोपीरियोडिज्म कह रहे हैं। मतलब लाइट के ड्यूरेशन से फ्लावरिंग इंपैक्ट हो रही है, उसे फोटोपीरियोडिज्म कह रहे हैं। ठीक है, अब जरा ये तो सिंपल बात डेफिनेशन की हो गई, इससे मजा नहीं आया अभी, मतलब मजा ऐसे नहीं आएगा अब जब तक हम लोग इसको प्रॉपर समझेंगे नहीं, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग एक अलग लेवल का बेटा अपना इंटरेस्ट है। क्योंकि आप में से बहुत सारे को साइंस बोरिंग क्यों लग रही होती है, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग नहीं बन रही है। जब अंडरस्टैंडिंग बनेगी और इंटरेस्ट आएगा तो चीज तो बेटर है बेटा, बहुत बेहतरीन है। मतलब कि मैं कहता हूँ बायो में तो इतना ही आपके कॉन्सेप्ट है कि आप पढ़ोगे तो आपको रियल में मजा आएगा, तो मतलब समझ आएगा चीजें ना। तो देखते हैं जरा कॉन्सेप्ट बनाते हैं आपके एक जरा। हम ये कहते हैं बेटा, हम ये कहते हैं कि जब हम फ्लावरिंग को देखते हैं कि कैसे वो डे लेंथ से इफेक्ट होती है, तो जरा ये देखो बेटा, ध्यान से देखना। आप क्या करो, मैं, मैं अपनी बात का मीनिंग समझाता हूँ। लेट्स सी, एक सीड ले लो, ठीक है। जब सीड ग्रो करता है, ग्रो करेगा बेटा, जर्मिनेट करेगा, मतलब पहले तो जर्मिनेट करेगा और फिर जर्मिनेट करने के बाद देखो ये जर्मिनेट किया, उसके बाद उसमें प्रॉपर ग्रोथ हो गई, तो मेरे पास एक प्लांट बन गया, ठीक है। ये प्रॉपर एक मैच्योर प्लांट मेरे पास रेडी है जिसमें अब फ्लावर आ सकता है। नाउ दिस ड्यूरेशन जो हमने पहले भी बात करी थी, now this duration is known as vegetative phase. इसको हम क्या बोलते हैं, वेजिटेटिव फेज बोल रहे हैं, इसको हमने वेजिटेटिव फेज बोल दिया। अब सुनो ध्यान से, अब ये प्लांट तो बन गया, अब इस प्लांट में मेरे पास फ्लावरिंग आ सकती है। होता क्या है कि अब प्लांट में डायरेक्टली, अब प्लांट में मेरे पास डायरेक्टली क्या आ जाए, फ्लावर आ जाए। मतलब डायरेक्टली आने का मतलब जैसे वो मैच्योर हुआ, अब उसमें क्या हो गई, फ्लावरिंग आ गई, क्योंकि फ्रूट आना है तो फ्लावरिंग आ गई मैच्योर होके, ठीक है। लेकिन कुछ प्लांट्स में फ्लावरिंग जो है, फ्लावरिंग वेजिटेटिव फेज पूरा होने के बाद फ्लावरिंग किस पे डिपेंड होती है, depend on day length. तो हमने यहाँ पर ये सीखा, हमने यहाँ पर ये सीखा कि बहुत सारे प्लांट ऐसे हैं जिनमें एक बार वेजिटेटिव फेज, ये वाला फेज कंप्लीट होगा, वो डायरेक्टली फ्लावर कर सकते हैं। दूसरे प्लांट ऐसे हैं उनको फ्लावरिंग करने के लिए एक पर्टिकुलर डे लेंथ चाहिए कि उतना बड़ा दिन आएगा तब हम फ्लावर करेंगे, ऐसे फ्लावर नहीं करेंगे। क्लियर? एक पर्टिकुलर डे लेंथ चाहिए, ऐसे वो फ्लावर नहीं करना चाह रहे हैं। तो ऐसे वाले प्लांट जो फ्लावर कर जाएँगे उनको फर्क ही नहीं पड़ रहा डे से, तो उन्हें हम कहते हैं डीएनपी। डीएनपी का मतलब है day neutral plant. Day neutral plant, example tomato लिख सकते हो, पूरे सीजन में मिलेगा। इनमें फ्लावरिंग सिर्फ किस बात पे डिपेंड करती है, एक सफिशिएंट ग्रोथ हो गई तो फ्लावरिंग हो जाएगी। लेकिन इन प्लांट पे फ्लावरिंग डिपेंड करती है डे लेंथ पे ना, कितनी ड्यूरेशन है। यहाँ डे लेंथ का मतलब एग्जैक्टली है ड्यूरेशन, दिन की कितनी बड़ी लेंथ है, इस बात पे फ्लावरिंग डिपेंड करती है। सबसे पहले मैंने ये सीखा, मैंने सीखा सीड है, मैच्योर प्लांट बना, that is vegetative phase. After completion of vegetative phase हमने देखा भाई फ्लावरिंग हो गई, और दूसरा हमने कहा फ्लावरिंग किस पे डिपेंड कर रही है, डे लेंथ पे। किस पे डिपेंड कर रही है बेटा, डे लेंथ पे। इतनी चीज तुम्हें समझ आ गई होगी मेरी, है ना, ठीक है। अब जरा इन प्लांट्स की बात करते हैं। इनमें दो तरह के प्लांट्स होते हैं बेटा, इनमें हमारे पास दो तरह के प्लांट्स होते हैं। एक को हम एसडीपी कहते हैं, एसडीपी कहते हैं, और एक को एलडीपी कहते हैं। एसडीपी का मतलब है short day plant, short day plant, और एक का नाम क्या है, LDP, LDP long day plant. अब सुनने में तो नाम ही कुछ ऐसा बता रहा है इसका, शॉर्ट डे का मतलब छोटे दिन में और लॉन्ग डे का मतलब बड़े दिन में। तो आप कहेंगे भाई अगर आपसे पूछा जाए what are short day plant, तो आप कहोगे कि शॉर्ट डे प्लांट का मतलब है it flower in short day, flower in short day. अब ये शॉर्ट डे का मतलब छोटा दिन, तो आप कहोगे नियरली विंटर में फ्लावर करता है, है ना, नियरली विंटर में फ्लावर करता है, शॉर्ट डे का मतलब ये बनता है। मैं कहूँगा ये बात गलत है, ठीक है। आप कहीं भी नॉर्मली पढ़ाया जाता है ऐसे, शॉर्ट डे प्लांट का मतलब छोटे दिन में फ्लावर करेगा, और लॉन्ग डे प्लांट का मतलब कहा जाता है it flower in long day, मतलब समर में, तो फ्लावर इन लॉन्ग डे ऐसा कहा जाता है। तो हम कहेंगे भाई ये वाली बात तो गलत है, ठीक है। तो सही क्या है, सही देख लेते हैं भाई, ये तो गलत है ना। गलत क्या है, अब नाम कह रहा है शॉर्ट डे का मतलब छोटे दिन में, लॉन्ग डे का मतलब बड़े दिन में, मैक्सिमम जगह में ऐसे बोल देते हैं, शॉर्ट डे मतलब छोटा दिन, लॉन्ग डे मतलब बड़ा दिन। पर सही कॉन्सेप्ट क्या उसको देखेंगे। उस कॉन्सेप्ट को सीखने के लिए आपको क्या समझना पड़ेगा बेटा, आपको एक कॉन्सेप्ट सीखना पड़ेगा, वो देखो, सीखो फटाफट से। चलो कॉन्सेप्ट सीखते हैं, है ना, कॉन्सेप्ट सीखते हैं। मैं ये डायग्राम एनाटॉमी में भी बनाता हूँ, चलो यहाँ बनाते हैं, बेसिक सी चीज है। मान लो विंटर ले लेते हैं और ये मैं लिख देता हूं समर।
ये मैंने दो चीज लिख दी, विंटर और समर। मैंने आपसे कहा कि जब मैं विंटर से समर की तरफ जा रहा हूं, ध्यान से सुनना, जब मैं विंटर से समर की तरफ जा रहा हूं तो डे लेंथ बढ़ रही है घट रही है, बताओ जल्दी से सोचो। जब हम विंटर से समर की तरफ जा रहे हैं तो हम कहेंगे कि डे लेंथ क्या हो रही है, डे लेंथ इंक्रीज हो रही है। ठीक, अब हम कहते हैं समर है, समर से हम किसकी तरफ जा रहे हैं बेटा, समर से विंटर की तरफ जा रहे हैं, यहां से विंटर की तरफ जा रहे हैं, तो हम यहां पर कह रहे हैं कि डे लेंथ क्या हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है, हाँ घट रही है, डे लेंथ डिक्रीज हो रही है। तो यहां डे लेंथ क्या हो रही है, डे लेंथ हमारे पास डिक्रीज हो रही है। तो short day long day plant का मतलब छोटा और बड़ा दिन नहीं होता। शॉर्ट डे और लॉन्ग डे प्लांट का मतलब रियल मीनिंग ये होता है बेटा, रियल मीनिंग होता है एसडीपी का, ध्यान से सुने बेटा, लॉन्ग डे प्लांट का मतलब होता है it flower in increasing day length, increasing day length, clear. और इसका मतलब शॉर्ट डे प्लांट का मतलब होता है घटता हुआ दिन, it flower in decreasing day length, decreasing, decreasing day length मतलब घटता हुआ दिन, है ना, बढ़ता हुआ दिन और घटता हुआ दिन। अब, अब आपसे मैं पूछूं, अभी क्या, इससे पहले हमने क्या बोला था, हमने कहा था छोटा दिन और बड़ा दिन नहीं, हम कह रहे हैं घटता हुआ दिन और बढ़ता हुआ दिन। मतलब it flower in increasing day length is long day plant, it flower in decreasing day length short day plant. ध्यान से सुनना, मैं आपको बता रहा हूं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे कहूं कि अगर मैं आपसे पूछूं मार्च में जो फ्लावर कर रहा है, आप कहेंगे यार मार्च में तो डे लेंथ लगभग बराबर सी आने लगती है, मतलब मार्च में दिन जो होता है वो ऐसा कुछ होता है कि भाई ठीक है, मुझे अभी बहुत बड़ा दिन भी नहीं है, बहुत छोटा दिन भी नहीं है, पर मार्च में अगर मैं ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करूं तो हम कहेंगे मार्च में डे लेंथ क्या हो रही है, समझ रहे हो, मार्च में डे लेंथ किसके बीच में आ रहा है, हम कह रहे हैं मार्च में आ रहा है विंटर से समर की तरफ, तो मार्च में जो फ्लावर करेगा वो लॉन्ग डे प्लांट होगा। सोच पा रहे हो? ठीक है, ऐसे ही अगर मैं बात करता हूं आपसे सितंबर की, तो सितंबर में डे लेंथ क्या हो रही है, डे लेंथ डिक्रीज कर रही है। तो अगर डे लेंथ डिक्रीज कर रही है तो कौन फ्लावर करेगा, एसडीपी फ्लावर करेगा। कौन फ्लावर करेगा, एसडीपी फ्लावर करेगा। तो ये सिंपल कॉन्सेप्ट था जो हमने अभी एकदम सिंपल वे में समझा। कॉन्सेप्ट ये है कि लॉन्ग डे प्लांट और शॉर्ट डे प्लांट का मतलब घटता हुआ दिन और बढ़ता हुआ दिन है, ठीक है। अब सवाल ये उठ रहा है बेटा कि घटता हुआ दिन तो समझ आ रहा है कि विंटर से समर जा रहे हैं, दिन बढ़ रहा है, समर से विंटर आ रहे हैं, दिन घट रहा है, पर इसमें भी कब फ्लावर करेगा ये सोचने वाली बात है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, let's assume one concept known as critical day length. एक कॉन्सेप्ट अज्यूम करो, है ना, अज्यूम करो जिसका नाम है critical day length, critical day length, ठीक है। और अब इस कॉन्सेप्ट को फिर से देखेंगे, इस कॉन्सेप्ट को फिर से देखेंगे और इसको समझेंगे क्रिटिकल डे लेंथ पे। ध्यान से देखना इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को फिर से देखेंगे और समझेंगे क्रिटिकल डे लेंथ पे, बहुत ध्यान से समझना इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा ये, ठीक है, क्लियर है ना। इसको बहुत ध्यान से समझना जो मैं आपको समझाऊंगा। देखो मान लो what is critical day length, समझना इसे। देखो मान लो एक प्लांट ए दे रखा है, प्लांट ए दे रखा है and this plant is short day plant. इसका मतलब शॉर्ट डे प्लांट का क्या मतलब, घटता हुआ दिन, तो समर से विंटर की तरफ फ्लावर करेगा। डन, ठीक है। अब आप जरा मुझे बताना, ध्यान से बताना बेटा, plant A short day plant है, प्लांट ए क्या है, शॉर्ट डे प्लांट है। उसकी क्रिटिकल डे लेंथ दे देता हूं आपको मैं। क्रिटिकल डे लेंथ मैंने आपको दे दी, मैंने कहा ठीक है क्रिटिकल डे लेंथ 11 घंटे है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनो बेटा। शॉर्ट डे प्लांट का मीनिंग ये होता है घटता हुआ दिन। तो क्रिटिकल डे लेंथ क्या बताती है, क्रिटिकल डे लेंथ ये बताती है कि जब दिन घट रहा है तो दिन छोटा हो रहा है, तो दिन ऐसे घट रहा होगा। आज 13 घंटे का दिन, कल चौ-, कल 12 घंटे का, परसों हो सकता है कि हमारे पास 11.5 घंटे का, दिन की लेंथ घट रही है ना। तो क्रिटिकल डे लेंथ 11 घंटे का मतलब ये है कि plant A, plant A flower in day length, in day length less than ten, less than 11 hour. तो शॉर्ट डे प्लांट का मतलब ही ये होता है कि जो क्रिटिकल डे लेंथ दे रखी हो उससे कम में फ्लावर करे। तो जरा आओ इधर देखो, समर से विंटर मान लो यहां 13 आवर का डे है, यहां पे 12 है, यहां पे 11 है। अभी और जाएंगे तो डे लेंथ डिक्रीज होगी। जिस दिन 11 घंटे का दिन आएगा, 11 आवर का डे आएगा, उसके बाद के सारे दिन 11 से छोटे होंगे। सोचो इस बात को। तो शॉर्ट डे प्लांट कब फ्लावर करेगा, जिस दिन day length critical day length से छोटी हो जाएंगी उन दिनों में फ्लावर करेगा। तो मैंने कहा, मैंने कहा कि शॉर्ट डे प्लांट दे रखा है, उसकी क्रिटिकल डे लेंथ 11 दे रखी है, तो क्या वो 10 घंटे में फ्लावर कर सकता है? मैं कहूंगा यस। और वो 10 घंटे कौन से वाले चाहिए, घटते हुए। घटते हुए कैसे, समर से विंटर की तरफ, क्योंकि विन-, जब समर से विंटर जाओगे, जिस दिन डे लेंथ 11 घंटे आएगी उसके बाद के सारे दिन 11 से छोटे होंगे ना घटते हुए में। तो ऐसे शॉर्ट डे प्लांट करता है। अब मान लो यही कॉन्सेप्ट लॉन्ग डे प्लांट पे लगाते हैं। तो मान लो आपके पास प्लांट बी है, and it is long day plant. चलो मान लेते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं उसकी critical day length. Critical day length को शॉर्ट में सीडीएल लिखते हैं। सीडीएल दे दी मान लो मैंने आपको 10 घंटे दे दी। अब देखो ये बड़ी अजीब बात है, लॉन्ग डे में मैंने 10 घंटे दे दी पर गलत नहीं है, सही है। देखो कैसे, plant B is long day plant, critical day length is 10 hour, बढ़ाओ दिन, तो विंटर से समर की तरफ हम दिन बढ़ा रहे हैं, ठीक है। आज दिन 9 घंटे का है, फिर दिन 10 घंटे का आया। जिस दिन डे लेंथ 10 से ज्यादा होगी तो लॉन्ग डे प्लांट फ्लावर कर जाएगा। समझ में आ रहा है? तो what is long day plant, ध्यान से सुने, long day plant more than critical day length पे फ्लावर करेगा। तो यहां पर मैंने कॉन्सेप्ट सीखा लॉन्ग डे प्लांट और शॉर्ट डे प्लांट का। कॉन्सेप्ट ये है, शॉर्ट डे प्लांट घटते हुए दिन पे फ्लावर करता है, लॉन्ग डे प्लांट बढ़ते हुए दिन पे फ्लावर करता है। मतलब for example short day plant कब फ्लावर करेगा? हमारे पास समर से विंटर के बीच में। और कैसे फ्लावर करेगा? जो उसकी क्रिटिकल डे लेंथ आएगी उससे छोटा दिन। मान लो उसकी क्रिटिकल डे लेंथ 12 आवर है तो वो उससे छोटे दिन में फ्लावर करेगा। आगे ये चीज समझ रहे हैं। ऐसे ही लॉन्ग डे प्लांट वो क्रिटिकल डे लेंथ से ज्यादा में फ्लावर करता है, क्योंकि विंटर से जब आप समर की तरफ जाते हो, विंटर से जब आप समर की तरफ जाते हो तो डे लेंथ कहां गया मैं, ये तो घट रहा है ना, हाँ, समर से विंटर की तरफ आप जाओगे, सॉरी कहां गया एरो, हाँ समर से विंटर की तरफ आ रहे हो तो क्या कर रहे हैं, डे लेंथ हम लोग क्या कर रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं, ठीक है। हाँ विंटर से आप समर की तरफ आ रहे हो तो डे लेंथ बढ़ रही है, ये इसमें फ्लावर करेगा, ठीक है, ये इसमें फ्लावर करेगा। होता क्या है कि हम लोग कई बार डायग्राम इसको ऐसा बनाते हैं तो उससे लगता है ये। चलो देखते हैं एक चीज और, मैंने क्या बोला ध्यान से सुनो। एक क्वेश्चन देते हैं आपको, आप समझना क्वेश्चन को, ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर देगा। ध्यान से सुनो, पहला क्वेश्चन इस पे, फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर कर देगा। देखो क्या है, मान लो टू प्लांट है, दो प्लांट है, ए एंड बी, ठीक। ए जो है मेरे पास वो शॉर्ट डे प्लांट है और बी जो है मेरे पास लॉन्ग डे प्लांट है। Both have critical day length is equal to 12 hour. अब क्वेश्चन ये है क्या दोनों प्लांट जो है सेम टाइम पे फ्लावर करेंगे? तो मैंने क्या किया, मैंने बेटा ऐसे लिख दिया, पहले तो मैं ये बनाऊं, this is winter and this is summer. ध्यान से देखना, हम लोग विंटर से समर की तरफ जा रहे थे, हमने कहा था देखो विंटर और समर है, विंटर से समर की तरफ क्या होगा बेटा, डे लेंथ हमारे पास विंटर से हम समर जा रहे बढ़ेगी, और यहाँ डे लेंथ क्या होगी, डिक्रीज होगी, ठीक है। तो जहाँ अब देखो यहाँ पर सबसे पहले कौन कौन फ्लावर करेगा, देखो हमने कहा शॉर्ट डे प्लांट कब करता है, ये विंटर है, समर की तरफ क्या हो रही है, डे लेंथ बढ़ रही है, और यहाँ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है समर से विंटर की तरफ। अब जरा ये देखो बेटा, ध्यान से देखो, इधर डे लेंथ घट रही है, डिक्रीज हो रही है ना, तो यहाँ शॉर्ट डे प्लांट इस साइड फ्लावर करेगा और इधर करेगा लॉन्ग डे प्लांट। भले ही दोनों की क्रिटिकल डे लेंथ सेम हो, तो देखो कैसे होगा, ध्यान से समझना। मैंने क्रिटिकल डे लेंथ दोनों की क्या दे दी है, 12 घंटा। अब देखो मैं विंटर से कहां जा रहा हूं, समर की तरफ, डे लेंथ बढ़ रही है, तो डे लेंथ बढ़ते बढ़ते एक दिन आएगा जिस दिन डे लेंथ 12 घंटे की होगी। तो जिस दिन डे लेंथ 12 आवर की होगी उस दिन के बाद के सारे दिन 12 घंटे से बड़े होंगे। देखो मैं ऐसे करते करते गया, यहां पर डे लेंथ कितनी आ गई, मान लो 12 आ गई, यहां पर कितनी आ गई 12। आने वाले सारे दिन में डे लेंथ 12 से ज्यादा होगी। सोचो, ये चीज समझ आ रहा है बेटा। ऐसे ही अब यहां पर डे लेंथ घट रही है, तो जिस दिन 12 आवर का दिन आएगा उसके सारे दिन 12 से छोटे होंगे। तो यहां पर कौन फ्लावर करेगा, एसडीपी। तो एसडीपी यहां कहीं फ्लावर करेगा, एलडीपी क्या करेगा, यहां फ्लावर करेगा, कभी साथ में फ्लावर नहीं करेंगे एसडीपी और एलडीपी। क्यों? क्योंकि वो long day plant critical day length से ज्यादा पे फ्लावर करता है। ऐसा कब हो सकता है, जब दिन की लेंथ बढ़ रही हो। Short day plant critical day length से कम पे फ्लावर करता है। ऐसा कब हो सकता है, जब डे लेंथ घट रही हो। यहां तक समझ आ गई? ठीक है। कई बार स्लिप ऑफ टंग से कुछ बोल देते हैं, पर ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला है। मैंने फिर बोला है कि लॉन्ग डे प्लांट हमेशा बढ़ते हुए दिन में फ्लावर करेंगे, शॉर्ट डे प्लांट हमेशा घटते हुए दिन में फ्लावर करेंगे। आपसे मैं पूछूं, आप कहेंगे सर कि ऐसे कैसे, मैं बता देता हूं। सबसे छोटा दिन, सबसे छोटा दिन हमारे पास मान लो ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर या ट्वेंटी दिसंबर, ट्वेंटी थर्ड दिसंबर ऐसा कुछ होता है। सबसे बड़ा दिन जून में होता है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि एक प्लांट है जिसने थर्टी अगस्त को फ्लावर किया है, तो थर्टी अगस्त में जून से डे लेंथ घट रही है ना। जब मान लो थर्टी हम कहते हैं जून से जब हम जाते हैं जुलाई अगस्त, डे लेंथ इज डिक्रीजिंग, तो इसका मतलब थर्टी अगस्त को कोई प्लांट फ्लावर करेगा, it has to be short day plant. समझ आ रहा है? ऐसे ही मैं आपसे पूछूं, मुझे ये बताओ जरा बीस फरवरी को जो फ्लावर कर रहा है क्या वो लॉन्ग डे है शॉर्ट डे है? मैं कहूंगा सबसे छोटा दिन मेरे पास विंटर में ट्वेंटी फर्स्ट या ट्वेंटी थर्ड दिसंबर है, उसके बाद डे लेंथ बढ़नी शुरू हो जाती है। जैसे अभी भी डे लेंथ बढ़ी तो रही है, मान लो हम जैन की बात कर रहे हैं, डे लेंथ बढ़ रही है धीरे धीरे, ये बढ़ते बढ़ते कहां चली जाएगी, डे लेंथ बढ़ेगी, तो फैब में भी डे लेंथ बढ़ रही है, मार्च में भी डे लेंथ बढ़ रही है, तो इसका मतलब वो लॉन्ग डे प्लांट हुआ। जैसे कि राइस जो होता है, आप देखो राइस कब फ्लावर करता है बेटा, राइस फ्लावर करता है मान लो अक्टूबर के आसपास, सितंबर के आसपास उसे हार्वेस्ट करते हैं। तो उस समय जब उसको हार्वेस्ट कर रहे होते तो डे लेंथ डिक्रीज हो रही है, तो राइस हमारे पास शॉर्ट डे प्लांट हो गया।
वीट को बेटा हम लोग विंटर के अराउंड सो करते हैं और उसको हार्वेस्ट करते हैं अप्रैल के आसपास, है ना, मार्च के बाद हम उसको हार्वेस्ट करते हैं तो डे लेंथ बढ़ रही है, तो वीट मेरे पास लॉन्ग डे प्लांट हो गया। समझ आ रहा है ये चीज, ये कॉन्सेप्ट क्लियर है? एक क्वेश्चन और ले लो जो आपके कॉन्सेप्ट को एकदम पक्का कर दे, ठीक है, गड़बड़ नहीं करना, ध्यान से समझना इसको। क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये है बेटा हमारे पास, क्वेश्चन ये है। अब ये चीज आपको शायद ही कहीं मिले कि कोई क्वेश्चन करा रहा हूं इन चीजों पे, ठीक है, मैं क्लियर बोल रहा हूं, इसमें बेटा कोई ऐसा हिडन नहीं है, ठीक है। मान लो मैं मतलब ऐसा बड़ा बड़ा बात कर रहा हूँ, होता क्या है कि आप में से बहुत सारे टाइम वेस्ट करने के लिए एकदम बाउंड है, कहीं ना कहीं कुछ भी देख के ऐसा टाइम वेस्ट करते हैं, ठीक है, मतलब क्योंकि बहुत सारे लोग अपनी अपनी तारीफ़ें करते रहते हैं। देखिए एक चीज़ हमेशा समझिए, हमें पढ़ाते हुए एक्सपीरियंस हो गया है, हमारी नॉलेज भी धीरे धीरे इंक्रीज हुई है। आप स्टूडेंट्स हैं, आपकी पढ़ के इंक्रीज होगी। ऐसा कोई भी teacher is not like a god कि आप उसको बोल दें कि वो बोले जा रहा है कि मैं स्पेशल हूँ। स्पेशल स्पेशल कुछ नहीं होता बेटा, पढ़ते पढ़ते हमें भी इंप्रूवमेंट हुई है, आपको भी हो सकती है। ये सिंपल और सच बात है, क्लियर। अगर कोई भी किसी प्लेटफॉर्म पे ऐसी बातें करता है कि भाई देखो हम स्पेशल हैं, हम ही पढ़ा सकते हैं या हम ही करा रहे हैं, ऐसा मेन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि कितने टाइम में कितना कंटेंट डिलीवर किया, क्या वो आपके लिए रेलेवेंट है, आप उसे समझ पा रहे हो, क्या वो आपको एनसीईआरटी से आपके बोर्ड के लिए आपको करा रहा है। फ्री अलग चीज़ है, टाइम वेस्ट करना अलग चीज़ है ना, एकदम फ्री है तो देखो वो मतलब टाइम ही वेस्ट हो रहा है। तो मैं क्लियर बोल रहा हूँ आपको, मैं इसके लिए बिल्कुल ज़्यादा बात नहीं करता कभी। मान लो मैं खुद से बोलते रहा हूँ मैं स्टार टीचर स्टार टीचर, उससे नहीं होता बेटा। आप क्या करो, लेक्चर्स कंपेयर करने से पता चलेगा, या आप देख रहे हो तब आपको पता चलेगा कि यार मैंने क्या पढ़ाया, आपने क्या पढ़ा, क्लियर। ये मतलब जो बच्चे रेगुलर फॉलो कर रहे हैं वो एनसीईआरटी देख रहे हैं, सारी लाइनें मैच कर रही हैं, मैं उसकी एक्सप्लेनेशन करा रहा हूँ। लेकिन दिक्कत ये है क्योंकि हमने बेटा अभी हम लोग ऑलरेडी उस प्लेटफॉर्म पे यकीन बैच में पढ़ा रहे हैं। अब वो चीज़ हम देख रहे हैं ना कि जो हम पढ़ा रहे हैं वो डिफरेंस, चाहे ऑफलाइन कोचिंग हो चाहे ऑनलाइन कोचिंग हो, दोनों से डिफरेंस क्रिएट कर दिया हमने। तो वो ऐसा नहीं ना कि मैं डेली आके यकीन बैच में मैंने ये करा दिया, आज देखो मैं आपको ऐसा कुछ करा दूंगा आप एकदम चैंपियन बन जाएंगे। बेटा चैंपियन तो जब बनोगे ना जब क्वेश्चंस करोगे और पढ़ाई करोगे, एनसीईआरटी पढ़ोगे, बिना पढ़े तो कुछ होना ही नहीं आपका, क्लियर। तो आ, मतलब इन चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड करो जो सेल्फ प्रोक्लेमेट मतलब टाइप का खुद से बोलने वाला जो लोग होता है कि खुद से खुद की तारीफ कर रहा है, ऐसे इन चीज़ों से बचो। एनसीईआरटी पढ़ो आप, ये ऐसी ऐसी नॉलेज जैसी हमारी है उसको डेवलप करने में समय लगेगा, मेहनत लगेगी। आपका आईक्यू टीचर से ज़्यादा होता है बेटा, आप सारे Subject पढ़ रहे हो, आप तो और ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है, है ना। तो आप इन चीज़ों को मतलब प्रॉपरली अपने पास रखो कि भाई हम मतलब बहुत ज़्यादा बात नहीं कर सकते, मतलब हमें ये ये समझ आना चाहिए कि हम किसी बच्चे के टाइम के साथ मतलब ऐसे नहीं कर सकते कि उसको वेस्ट ही किए जा रहे हैं। मान लो मैं उसकी जगह दो नए क्वेश्चन कर रहा हूँ आपको, आपको एक नई चीज़ सिखाने की कोशिश करनी चाहिए। तो इसीलिए मतलब मैं बार बार इन चीज़ों को नहीं बोलूँगा आपको, आप प्रॉपरली लेक्चर को देखकर उसको देखो आप में कितनी इंप्रूवमेंट होगी, ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर? आपको डेली मोटिवेशन की नीड क्यों है मुझे ये नहीं समझ में आता, मतलब आप सेल्फ मोटिवेटेड नहीं फिर पढ़ क्यों रहे हो? ठीक है, तो पढ़ाई करो, वो इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो चलो देखते हैं एक क्वेश्चन और मैं चाह रहा था आपको बताना, ठीक है, क्लियर। तो वो क्वेश्चन कौन सा है देख लो, है ना, क्योंकि मतलब समझ ही नहीं आती, लोग पता नहीं क्या क्या पढ़ा रहे हैं, काम का भी नहीं है उसको भी पढ़ा रहे हैं, और जो काम का एनसीईआरटी में है उस पर बात ही नहीं हो रही है। तो देखते हैं कैसे होगा, चलो देखते हैं। अच्छा देखो एक क्वेश्चन मैं ये देख दे, अब देखो मैं उसको अप्लाई कर रहा हूँ, जो मैंने पढ़ा है उसको अप्लाई कर रहे हैं। देखो मैं आपको तीन प्लांट दे देता हूँ, तीन प्लांट दे देता हूँ, उसका नाम है ए, बी और सी। ये जो ए प्लांट है ये एक एसडीपी है और इसकी क्रिटिकल डे लेंथ मैं दे देता हूं इलेवन आवर। ये बी प्लांट जो है वो एलडीपी है और इसकी क्रिटिकल डे लेंथ दे देता हूं मैं आपको ट्वेल्व आवर। और मैं सी प्लांट देता हूं जो एसडीपी है और उसकी क्रिटिकल डे लेंथ मैं दे देता हूं टेन आवर। और मैं स्टार्ट कर रहा हूं समर से, मैं बेसिकली किससे स्टार्ट कर रहा हूं, समर से, starting from summer, starting from summer. मुझे सीक्वेंस बताओ कि कौन प्लांट कैसे फ्लावर करेगा, ठीक है। पॉज वीडियो करके देखो, फिर आंसर मैच करना ताकि आपको समझ आए आपको कॉन्सेप्ट आया कि नहीं, ठीक है। तो स्टार्ट कर देता हूं मैं आपके लिए। आ, सबसे पहले मान लो यहाँ विंटर लिख देते हैं और यहाँ समर लिख देते हैं। अब सबसे पहले क्वेश्चन में आपको ये समझना है, मान लो विंटर से समर, समर से विंटर, यहाँ विंटर से समर डे लेंथ क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, ठीक है। और समर से विंटर डे लेंथ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो इसका मतलब यहाँ एसडीपी फ्लावर करेगा इस साइड और इस साइड काम करेगा एलडीपी, एलडीपी फ्लावर करेगा। इतनी बात आपको समझ आनी चाहिए। Now we are starting from summer, हम समर से विंटर की तरफ जा रहे हैं। समर से किसकी तरफ जा रहे हैं, विंटर की तरफ। इसका मतलब ये दोनों पहले फ्लावर करेंगे। तो आप देखो जरा, जब आप समर से विंटर की तरफ जा रहे हो तो पहले 11 घंटे आएंगे कि 10 घंटे आएंगे, आप खुद से देखो, इन दोनों में चेक करो। आप समर से विंटर की तरफ जा रहे हो, डे लेंथ डिक्रीज कर रही है, पहले क्या आएगा, 11 घंटे आएगा, पहले 10 आएगा। सोचो, खुद से सोचो भाई। पहले जब मान लो आज दिन 15 घंटे का था, फिर 14 का हुआ, ऐसे करते करते 11 पहले आएगा, फिर 10 आएगा।
ये चीज क्लियर है? तो हमारे पास पहले फ्लावर करेगा ए और फिर फ्लावर करेगा हमारे पास सी। चलो ये भी हो गई। जब विंटर में पहुंचेंगे तो विंटर से समर की तरफ कौन करेगा? एलडीपी, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में बोल दिया समर। अगर वो विंटर बोल देता तो पहले कौन करता? मान लो ये सीक्वेंस ठीक है, हमने लिख दिया बी, लेकिन अगर मैं इसकी जगह क्या लिख देता, विंटर लिख देता, तो मेरे को पहले बी लिखना पड़ता, फिर ए करता, फिर सी करता। अब यहां से जाते पहले बी करता, यहां पे इधर से जाते फिर सी करता, ये वाला कहां गया, बी ए सॉरी ए करता फिर सी करता। क्लियर? ये टेक्निक है बेटा, ऐसे करते हैं इन क्वेश्चंस को। ऑल्दो ऐसे क्वेश्चंस आते नहीं, थोड़ा सा मतलब वैसा है, ये कॉन्सेप्चुअल है, है ना। इतना टाइम वाला क्वेश्चन NEET में नहीं आता जिसमें टाइम लगे, क्योंकि आपको 180 क्वेश्चंस कराने समय मतलब उतना ज्यादा होता नहीं है, तो इस वजह से इसको ऐसे बताया। आप देख पाते हो, इस चीज को देख सकते हो बेटा, हमारे पास क्या है, यही कॉन्सेप्ट है जिस पे हम लोग बात कर रहे थे। हाँ देखो ध्यान से बेटा, ध्यान से देखो, क्लियर। ये देखो बच्चे, आ, हमारे पास darkness, flash of light, critical night length और ये सब दे रखा है ना, क्लियर। तो आप जरा एक चीज समझो इस बात को, हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं भाई देखो, आप देखो हमने क्रिटिकल डे लेंथ बोल दिया, देख रहे हो, क्रिटिकल डे लेंथ को लेके हम कह रहे हैं। तो शॉर्ट डे लॉन्ग डे कैसे बनाओगे? जैसे ये लाइट देखो, हमने कहा मान लो ये एक प्लांट ये है और एक प्लांट ये है, ठीक है। अब मैं कह रहा हूं ये लाइट है, ठीक है, अब ये डार्कनेस है, ठीक है। तो इसको हम रिलेट कर सकते हैं कि देखो इसमें डार्कनेस ज्यादा, लाइट कम है, तो लाइट जितनी चाहिए उससे कम है, तो वो कितना हो गया, वो शॉर्ट डे प्लांट हो गया। अभी डिस्कस भी करेंगे इसको। अब इसमें देखो लाइट ज्यादा है तो ये लॉन्ग डे प्लांट हो गया, जितना चाहिए उससे ज्यादा लाइट है। मान लो ये लाइन हमने ड्रॉ कर ली, इससे ज्यादा लाइट है, ठीक है, क्योंकि डे, इंक्रीजिंग डे लेंथ पे, इसको हम डिस्कस भी कर सकते हैं इस कॉन्सेप्ट के साथ। ध्यान से सुनो, इसको मैं दोबारा आ रहा हूं उस पर। हम कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं, सुनना ध्यान से। हमने अभी तो पढ़ लिया short day plant, long day plant, ध्यान से सुनना। Short day plant and long day plant हमने पढ़ा। शॉर्ट डे प्लांट को मैंने क्या समझाया आपको, डिक्रीजिंग डे लेंथ, और लॉन्ग डे प्लांट को क्या समझाया हमने, इंक्रीजिंग डे लेंथ, ये समझा दिया हमने। क्लियर? डिक्रीजिंग डे लेंथ और इंक्रीजिंग डे लेंथ, है ना, लॉन्ग डे और शॉर्ट डे प्लांट। अब ध्यान से सुनना मैं जो आपको समझा रहा हूं, है ना, क्लियर, ध्यान से सुनना, आ, ध्यान से सुनना बेटा। एक चीज ध्यान रखना, प्लेटफॉर्म सस्ता है, टीचर सस्ते नहीं है यहाँ पे। मतलब ऐसा कोई नहीं पढ़ा रहा है जो बिना कॉन्सेप्ट के पढ़ा रहा हो। मैं क्लियर बता रहा हूँ आपको ये बात, ये भी रियलाइज होगी धीरे धीरे जब लेक्चर्स देखोगे। आप चले जाओ प्लांट किंगडम का लेक्चर देखो, आपको समझ आ जाएगा प्रॉपर एनसीईआरटी कैसे पढ़ाते हैं।
ठीक है। ऐसा स्लाइड रख के दिखा दिया देख बेटा ये होता है, वो नहीं, क्लियर, सही है। कॉन्सेप्ट पढ़ो, आपको चीजें बननी चाहिए। अगर आपको स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट नहीं आता है प्लांट किंगडम में तो चैप्टर नहीं आता आपको, आपने सिर्फ ऊपर ऊपर से पढ़ा हुआ है। ये क्लियर बता रहा हूं, मैंने देखा, ये ऑब्जर्व किया बेटा इतने साल में। तो चलो देखते हैं, short day plant, long day plant, ये दो तरह के प्लांट है, शॉर्ट डे और लॉन्ग डे। तो देखो मैं क्या कह रहा हूँ, शॉर्ट डे प्लांट का मतलब है दिन, मतलब डिक्रीजिंग डे लेंथ पे, तो मैं इसको ऐसे भी कह सकता हूं long night plant. Short day plant को हम कह सकते हैं लॉन्ग नाइट प्लांट। एनसीईआरटी ने इस लाइन को लिखा है कि सिर्फ डे लेंथ इंपॉर्टेंट नहीं है, डार्कनेस भी इंपॉर्टेंट है। सिर्फ डे लेंथ इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे पास डार्कनेस भी इंपॉर्टेंट है। तो हम लिख रहे हैं इस बात को कि डार्कनेस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, वो भी इंपॉर्टेंट है फ्लावरिंग के लिए। और इस चीज को आप समझ सकते हो कैसे हम इस पे बात कर रहे हैं। लॉन्ग नाइट प्लांट है हमारे पास, तो अगर मैं कहूं, ध्यान से सुनो, ऐसे करेंगे, देखो इसे, मान लो आपके पास एक शॉर्ट डे प्लांट है, इस शॉर्ट डे प्लांट को हम क्या नाम दे सकते हैं, लॉन्ग नाइट प्लांट। वही पीछे डायग्राम में लिखा हुआ था, उसको अभी एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। इसकी क्रिटिकल डे लेंथ कितनी है, मान लेते हैं 11 घंटे। इसका क्या मतलब है, it require, it require day length less than कितना, लेस देन 11 आवर। ये बात समझो, क्रिटिकल डे लेंथ कितनी है, 11 घंटे, it require day length less than 11 hour. समझना इस बात को, लेस देन 11 आवर की उसको क्या चाहिए, डे लेंथ चाहिए। क्या मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूं, इसको 24 में से माइनस करो, 24 में से 11 को माइनस करो, कितना आ जाएगा आपके पास, 11 मैंने माइनस कर दिया तो हमारे पास 13 आ गया। ये चीज समझ आ रहा है? तो मैं ये कह रहा हूं बेटा, जो क्रिटिकल डे लेंथ 11 घंटे है, इसे हमने कहा कि उसको डे लेंथ लेस देन 11 घंटे चाहिए। इसका मतलब ये भी तो हुआ कि it require night, it require darkness more than 13। कितनी चाहिए उसको डार्कनेस, मोर देन 13 आवर की डार्कनेस चाहिए। आप समझो, शॉर्ट डे प्लांट का मतलब लॉन्ग नाइट प्लांट है। अगर मैं आपसे कहूं कि एक शॉर्ट डे प्लांट की क्रिटिकल डे लेंथ कितनी है, मान लो 11 घंटे है, इसका मतलब वो तब फ्लावर करेगा जब दिन की लेंथ 11 से छोटी होगी। इस बात को मैं अपोजिट बोलूं, मैं कहूं कि ये लॉन्ग नाइट प्लांट है, ये कब फ्लावर करेगा, जब नाइट 13 घंटे से बड़ी होगी। बट उसको मैंने क्या कर दिया, माइनस कर दिया, किसमें से, 24 में से माइनस कर दिया। तो इस तरीके से इसको मैंने करा। अब देखो, ऐसे ही मैं अगर आपको कहूं कि चलो लॉन्ग डे प्लांट की बात करते हैं, तो मैंने कहा, ध्यान से सुनेंगे, मैंने कहा लॉन्ग डे प्लांट है, लॉन्ग डे प्लांट है, उसकी क्रिटिकल डे लेंथ दे रखी है 14 आवर। इसका मतलब ये फ्लावर करेगा जब दिन 14 से बड़ा हो, बढ़ते हुए दिन पे करता है तो फ्लावर व्हेन डे लेंथ कितनी हो, मोर देन 14 हो, मोर देन 14 हो, ये कर सकता है उसमें फ्लावर। अब इसको मैं अगर अपोजिट लिखूं तो मैं इसको ये भी तो लिख सकता हूं, they are long day plant are short night plant, darkness कम चाहिए इन्हें, शॉर्ट नाइट प्लांट। इसका मतलब इसको 24 में से माइनस करो, 24 में से 14 को माइनस करो तो 10 आवर आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि इनकी darkness, darkness not exceed 10 hour, 10 hour से ज्यादा डार्कनेस नहीं होनी चाहिए। समझो इस बात को, डार्कनेस 10 आवर से ज्यादा एक्सीड नहीं होनी चाहिए, डार्कनेस 10 आवर से ज्यादा बढ़नी नहीं चाहिए। समझ पा रहे हो? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है सोचना, ठीक है। एक क्वेश्चन लेते हैं आपको यहाँ पे, ठीक है बेटा, आपको ये तो मतलब आपको वहां के क्वेश्चंस भी बन सकते हैं जो केवीपीवाई वगैरह के ऐसे ही आते हैं, वो ये टॉपिक उसमें आता है, आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखेंगे वहां पर ये भी आता है ना। तो जस्ट क्वेश्चन देखो, थोड़ा सा समझ आएगा। देखो आप कहते हैं, अ, मतलब थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, लॉन्ग डे प्लांट को हम क्या बोल रहे हैं, लॉन्ग डे प्लांट को हम क्या नाम दे रहे हैं, शॉर्ट नाइट प्लांट नाम दे रहे हैं, ठीक है। मान लो इसकी क्रिटिकल डे लेंथ हमने दे दी 14 आवर, तो इसकी डार्कनेस कितनी आ गई, डार्कनेस आ गई 10 आवर की। चलो आगे देखते थे। फिर शॉर्ट डे प्लांट को हमने लॉन्ग नाइट प्लांट कह दिया। अब ये जो लॉन्ग नाइट प्लांट है इसका मतलब क्या है, मतलब क्या है, इसको लॉन्ग क्या बोल दिया बेटा, नाइट प्लांट बोल दिया, है ना, ठीक है, लॉन्ग नाइट प्लांट बोल दिया, ठीक। तो क्रिटिकल डे लेंथ जो है उसकी क्रिटिकल डे लेंथ जो है हमारे पास, मान लेते हैं लॉन्ग नाइट प्लांट बोलते हैं, क्रिटिकल डे लेंथ हम कह देते हैं भाई 11 घंटे से कम का दिन चाहिए, तो हमने कहा उसको डार्कनेस कितनी चाहिए, 24 में से माइनस करो, डार्कनेस मोर देन कितनी चाहिए बेटा, डार्कनेस मोर देन कितनी चाहिए, हमारे पास क्रिटिकल डे लेंथ 11 घंटे है, तो डार्कनेस मोर देन हमारे पास कितनी चाहिए, 13 चाहिए, है ना। इसको माइनस कर देंगे 24 में से। अब जरा मैं आपको इन दोनों को, इसका नाम प्लांट ए रख देता हूं, इसका प्लांट ए रख देता हूं और इसका रख देता हूं प्लांट बी। अब मुझे खुद से बताना आप क्या हुआ यहाँ पे, देख, देखना बेटा, मान लो मैंने क्या किया, ये, ये, ये मैं एक बॉक्स बना रहा हूं, इस बॉक्स में ये डार्कनेस है, ये डार्कनेस है और ये लाइट है, तो ये डार्कनेस है और ये लाइट है। और मुझे खुद से बताना, मैं अगर इसमें एट आवर रख दूं और डार्कनेस सिक्सटीन आवर रख दूं किसी में, तो डार्कनेस सिक्सटीन आवर का मतलब समझो ध्यान से क्या है ये, ये डार्कनेस सिक्सटीन आवर का मतलब डार्कनेस कितनी चाहिए, लेस देन चाहिए थी टेन आवर, तो टेन से तो ज्यादा है, तो इसका मतलब एलडीपी फ्लावर नहीं करेगा। लेकिन यहां इसको कितनी डार्कनेस चाहिए थी, थर्टीन की, तो एसडीपी फ्लावर कर सकता है। ऐसे करते हैं क्वेश्चंस इसके, समझ रहे हो, क्योंकि लाइट और डार्कनेस देखो कैसे दिखा दी मैंने। सेकंड मान लो एक और केस देख, देख लेते हैं, मैं दोनों को ट्वेल्व आवर ले लेता हूं, दोनों को ट्वेल्व आवर ले लेता हूं, मैं नहीं बता रहा कि घटता हुआ दिन है या बढ़ता हुआ दिन, सिंपल देखते हैं बात। तो ट्वेल्व आवर अगर मैंने लिखा तो ट्वेल्व आवर किससे कम है, थर्टीन से कम है, तो इसका मतलब एसडीपी तो फ्लावर कर नहीं सकता। और मैंने कहा था टेन आवर से कम चाहिए इसको, तो वो तो टेन से ज्यादा है, ट्वेल्व है यहाँ पे, डार्कनेस देख रहे हो, डार्कनेस पे बात कर रहे हैं हम अभी, तो डार्कनेस तो ट्वेल्व से ज्यादा है, तो एलडीपी भी फ्लावर नहीं कर सकता। समझ आ रहा है बेटा, ये चीज समझ आ रही है? तो ये इस तरीके से आप कर सकते हो, क्लियर, इस तरीके से आप इजीली कर सकते हो क्वेश्चन। मान लो आपको ये दे दे, ऐसे बॉक्स बना दे, और इस बॉक्स में हम कहें चलो ठीक है, ये डार्कनेस जो है मेरे पास, ये डार्कनेस कम है, ये डार्कनेस है मान लो टेन आवर की या नाइन आवर की कर देते हैं, नाइन आवर की डार्कनेस है, बाकी कितना बच गया हमारे पास, फिफ्टीन आवर रख लेते हैं, फिफ्टीन आवर की हमारे पास लाइट है। अब डार्कनेस देखो इसके अकॉर्डिंग तो आ गया लेस देन टेन आवर, तो इसका मतलब एलडीपी फ्लावर कर जाएगा, एसडीपी फ्लावर नहीं करेगा। तो ये कॉन्सेप्ट हमने सीख लिया आज, है ना, कॉन्सेप्ट सीख लिया, बहुत शानदार। ठीक है, आगे जाते हैं बेटा, आगे जाते हैं। हमें एक टॉपिक समझना है जिसे हम मैकेनिज्म ऑफ फ्लावरिंग कहते हैं, है ना। वर्नलाइज में फोटोपीरियोडिज्म में हम एक टॉपिक समझ रहे हैं जिसे हम कहते हैं मैकेनिज्म ऑफ फ्लावरिंग। और इस पे क्वेश्चन आया था आपका आ, शायद आ, 2019 वाले पेपर में तीन क्वेश्चन थे इस चैप्टर से, तो उसमें से एक क्वेश्चन ये भी था मैकेनिज्म पे, आ, या तो 18 या 19 में क्वेश्चन था मैकेनिज्म ऑफ फ्लावरिंग पे। ध्यान से सुनना, मेरी बात समझो। फ्लावरिंग क्या होती है, फ्लावर कैसे आता है मेरे पास, समझो इस चीज को। मान लो मैंने ये प्लांट बना दिया, इस पर यहां पर टिप पे डिवाइडिंग सेल्स होते हैं, इसे हम कौन सी शूट कहते हैं, वेजिटेटिव शूट। इसे हम कौन सी शूट कहते हैं, वेजिटेटिव शूट कहते हैं। जब फ्लावरिंग होती है तो ये पहले कन्वर्ट हो जाती है रिप्रोडक्टिव शूट में, मतलब इस पे पहले मतलब बड टाइप से कुछ बन जाता है, है ना। यहाँ पे क्या बन जाती है, रिप्रोडक्टिव बड बन जाती है, बेसिकली फ्लावर की बड बन जाती है। जो फ्लावर की बड नहीं होती वो आती है, और फिर फाइनली इस पे फ्लावर आता है। तो इसका मतलब फ्लोरल बड बनना जरूरी है फ्लावर आने के लिए। तो एनसीईआरटी ने क्या बोला है, फ्लावरिंग के लिए वेजिटेटिव शूट जो है वो कन्वर्ट हो जाती है रिप्रोडक्टिव बड में। तो वेजिटेटिव जो हमारे पास ये पार्ट होता है ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, फ्लोरल बड में। तो वेजिटेटिव शूट कन्वर्ट हो जाती है, कन्वर्ट इनटू फ्लोरल बड। किसमें कन्वर्ट हो जाती है? फ्लोरल बड में। ठीक है, वेजिटेटिव शूट जो है वो कन्वर्ट हो जाती है किसमें? फ्लोरल बड में कन्वर्ट हो जाती है। ये चीज समझ आ रही है बेटा आपको? ये चीज समझ आ रही है? वेजिटेटिव शूट जो है हमारे पास फ्लोरल बड में कन्वर्ट हो जाती है। यहां तक समझ आ रही है? ये चीज क्लियर है बेटा? ठीक है, अब जरा आपको नेक्स्ट चीज मैं दिखा देता हूं, यहां पे नेक्स्ट चीज दिखा देता हूं, ध्यान से सुनना। वेजिटेटिव शूट कन्वर्ट होगी फ्लोरल बड में। एनसीईआरटी ने क्या बोला है, ध्यान से सुनो। एनसीईआरटी कहती है कि ये जो पार्ट है जहां फ्लावर बनेगा, इस पर लाइट का इफेक्ट नहीं हो रहा है, लाइट का इफेक्ट इस लीफ पर हो रहा है। जो फ्लावर बनाने में, मतलब उस पर फ्लावर तो बन ही नहीं रहा, फ्लावर यहां बन रहा है पर लाइट का इफेक्ट यहां हो रहा है। तो उसके लिए जो मैकेनिज्म की हम बात कर रहे हैं, तो हम क्या बात कर रहे हैं, ध्यान से देखो, हम ये बात कर रहे हैं बेटा, जो मैं कह रहा था ना आपको पहले डायग्राम में मैं दिखाऊंगा, ये देखो इसने क्रिटिकल नाइट लेंथ दे रखा है। तो शॉर्ट डे प्लांट देख रहे हो, मान लो ये लाइट, ये बेसिकली मेरे पास क्या है, ध्यान से देखो, ये मेरे पास क्या था, मैं एक बार आ रहा हूं वापसी जो मैं बात बोल रहा था, मैं ये कह रहा हूं इतनी डार्कनेस चाहिए और ये डार्कनेस जितनी चाहिए उससे ज्यादा है, इतनी चाहिए थी डार्कनेस, उससे ज्यादा, इसलिए शॉर्ट डे प्लांट फ्लावर करेगा। और यहां कितनी डार्कनेस, इससे कम चाहिए थी, देख रहे हो यहां फ्लावर आ गया लॉन्ग डे पे। डार्कनेस क्या थी, हमने कहा था ये लाइन जो ड्रॉ कर रही है इससे कम डार्कनेस चाहिए, यहां पर फ्लावर करेगा ये, इस चीज को समझो। लॉन्ग डे प्लांट यहां फ्लावर करेगा क्योंकि देख रहे ये जो येलो है ये लाइट है, ये ब्लू वाला डार्कनेस है, तो जित-, ये लाइन ड्रॉ कर रखी है, तो जितनी डार्कनेस है जिसे क्रिटिकल डार्क पीरियड कह रहे हैं उससे कम है, इसलिए यहां फ्लावर करेगा, यहां ज्यादा यहां नहीं कर सकता, यहां भी नहीं कर सकता। ये क्या करा हुआ है इन्होंने, हाँ इन्होंने एक चीज और दिखाई है बेटा जो मुझे आपको बताना था। देखो इन्होंने क्या किया हुआ है, यहां फ्लावर करा क्यों, क्योंकि बीच में लाइट ब्रेक कर रखा है, लाइट ब्रेक कर रखा है। मान लो चार घंटे की डार्कनेस देके बीच में लाइट डाल दी, तो वो क्या होगा, ये जो कंटिन्यूअस डार्कनेस है वो काउंट करते हैं, तो कंटिन्यूअस डार्कनेस उस पीरियड से क्या हो जाएगी, छोटी नहीं आएगी। मतलब हम ये कह रहे हैं, हम ये कहना चाह रहे हैं कि डार्कनेस दस घंटे से छोटी नहीं होनी चाहिए, ये चीज समझ रहे हो, डार्क सॉरी डार्कनेस दस घंटे से छोटी होनी चाहिए, तभी लॉन्ग डे प्लांट फ्लावर करेगा। मान लो ये नाइन घंटे है, नाइन आवर है, ये फोर आवर है, अब टोटल तो थर्टीन बन रहा है जो टेन से बड़ा है, लेकिन कंटिन्यूअस नहीं बन रहा, तो कंटिन्यूअस डार्कनेस चाहिए। समझ आ रहा है? देखो अब ये टोटल मान लो, टोटल मिला के मुझे ये सिक्सटीन आवर बन जाए, लेकिन मुझे कंटिन्यूअस डार्कनेस नहीं मिली ना, बीच में लाइट डाल दिया, तो आपने समझना है सिर्फ डार्कनेस इंपॉर्टेंट नहीं है, कंटिन्यूअस डार्कनेस इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर ये जो लाइन ड्रॉ कर रखी है, इस लाइन के नीचे ये वाला जो ब्लू वाला ये डार्कनेस है, तो इसका मतलब ये होगा इससे ज्यादा डार्कनेस है तो देखो ये शॉर्ट डे प्लांट फ्लावर कर गया, डार्कनेस जितनी चाहिए उससे कम है, नहीं करा। और यहां पर डार्कनेस है तो ज्यादा, पर बीच में फ्लैश ऑफ लाइट ने उस कंटिन्यूअस डार्कनेस को खत्म कर दिया।
तो सिर्फ डार्कनेस नहीं है, कंटिन्यूअस डार्कनेस है। तो हमने क्या सीखा, पहले तो लाइट इंपॉर्टेंट है, फिर हमने कहा डार्कनेस भी इंपॉर्टेंट है और डार्कनेस में कंटिन्यूअस डार्कनेस चाहिए। दूसरा, हमने जब मैकेनिज्म की बात करी तो हमने क्लियर बोला बेटा आपको, हमने कहा कि फ्लावरिंग के लिए इस वेजिटेटिव शूट पर इफेक्ट पड़ता है और कैसे पड़ता है वो हम देख रहे हैं, वो इफेक्ट कैसे पड़ता है वो हम जानना चाह रहे हैं। ध्यान से सुनो कैसे देख रहे हैं। देखो बेटा, हमने ये बना दिया, हमने ये प्लांट बनाया ऐसे, ये इसकी लीफ है, ठीक है, ये हमारे पास इसकी लीफ है, ध्यान से देखना, ये प्लांट हमने बनाया, ठीक है, ये प्लांट हम बना रहे हैं ऐसे, ये इसमें लीफ है, ठीक है, ये इसमें क्या है हमारे पास, ये लीफ है, यहाँ से इस तरीके से लीफ है। अब देखो होगा क्या, जो लाइट पड़ेगी जिसे आप फोटो पीरियड कह रहे हो वो किस पे पड़ेगी, लीफ पे। तो आपको सबसे पहले समझना चाहिए कि फोटो पीरियोडिज्म होने के लिए मैच्योर लीफ चाहिए। ये आप कैसे समझ सकते हो, जैसे कभी विंटर के बाद जब दोबारा से हमारे पास स्प्रिंग आती है तो स्प्रिंग आने से पहले लीफ आती है, उस लीफ पे फोटो पीरियोडिज्म का सिग्नल आता है, फिर फ्लावर आते हैं, तो कुछ लीफ होनी चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट मैं यहां पर यह लिख रहा हूं कि signal for photoperiodism, signal for photoperiodism, photoperiodism मतलब हमारे पास लाइट की लेंथ की बात कर रहे हैं, पीरियोडिज्म किस पे आएगा, किस पे आ रहा है बेटा, हमारे पास आएगा अकर ऑन, किस पे होगा, अकर ऑन या एक्ट ऑन, बेसिकली किस पे काम करेगा, ये काम कर रहा है उस पे, क्या एक्ट ऑन लीफ, लीफ पे काम कर रहा है। तो इसने लीफ पर काम किया, मतलब एक तरीके से वेवलेंथ ने लीफ पे काम किया। होता क्या है बेटा, लीफ में एक केमिकल होता है जो इस सिग्नल को फील करता है, उस केमिकल का नाम है फाइटोक्रोम। तो आपको ये समझना है कि लीफ में एक रिसेप्टर होते हैं जिनका नाम फाइटोक्रोम होता है, वो रिसेप्टर क्या करते हैं, सिग्नल को फील करते हैं। मतलब लीफ में एक केमिकल होता है जिसका नाम फाइटोक्रोम होता है, वो फाइटोक्रोम केमिकल जो होता है वो केमिकल इस सिग्नल को रिसीव करता है, वो केमिकल कन्वर्ट हो जाता है, वो वो केमिकल एक हार्मोन बनवाता है जिसका नाम हमारे पास फ्लोरिजन है। समझो ध्यान से, क्या समझाया मैंने, समझो। मैंने ये बोला बेटा, मैंने ये बोला कि जब ये वेवलेंथ इस पर गिरती है, इस वेवलेंथ लीफ पर, उससे क्या होगा, that phytochrome get converted into florigen. Now this florigen ये मूव करता है ऐसे टिप पर, ये यहां जाता है, समझ रहे हो, और इसको कन्वर्ट कर देता है फ्लोरल बड में। तो सीक्वेंस ये है बेटा, सीक्वेंस ये है कि due to ड्यू टू फोटो पीरियड हमारे पास क्या होगा, ड्यू टू फोटो पीरियड हमारे पास एक फाइटोक्रोम एक्टिवेट होगा, या फाइटोक्रोम हमारे पास रिसीव करेगा स्टिमुलस। रिसीव कर रहा है क्या? स्टिमुलस, लाइट का स्टिमुलस ये रिसीव कर रहा है। वो क्या करेगा? वो हेल्प करेगा या इंड्यूस करेगा, help in formation of florigen. क्या बनवा रहा है? फ्लोरिजन, एक ऐसा हार्मोन या केमिकल जो कहां मूव करेगा, that move from, move from यहां से leaf to vegetative shoot. That florigen, that florigen move कर रहा है बेटा, move from leaf, leaf to vegetative shoot, वो वेजिटेटिव शूट पे मूव कर गया। तो फ्लोरिजन हमारे पास यहां आ गया, चलो ठीक है, अच्छी बात है, आ गया। अब क्या करें, जब फ्लोरिजन यहां आ गया तो इसने इसको कन्वर्ट कर दिया प्रॉपर फ्लोरल बड में। मतलब इसने क्या किया, यहां पर बेटा फ्लोरल बड बना दी। मतलब यहां पर जैसे लीफ से वो केमिकल चला गया ऊपर, ठीक है, ये फ्लोरिजन यहां गया और इसने यहां पर वो बड बना दी जो फ्लावर बनाएगी, है ना, वो बड बना दी जो आगे क्या बनाएगी, फ्लोरल बड बना दी। तो इसका मतलब शूट को कन्वर्ट कर दिया किसमें, रिप्रोडक्टिव शूट में। अब क्वेश्चन ये आया था NEET में, पूछा ये गया था कि, अ, जो फोटोपीरियोडिज्म का इंपैक्ट है कहाँ होता है, that occur on mature leaf. आप हमेशा याद रखिए कम से कम मेरे पास कुछ नंबर ऑफ मैच्योर लीफ होंगी प्लांट में तभी फ्लावर आएंगे, उस ब्रांच में तभी फ्लावर आएंगे, कुछ नंबर ऑफ मैच्योर लीफ होनी चाहिए, नहीं तो फ्लावर नहीं आएगा। तो फोटोपीरियोडिज्म का इंपैक्ट कहाँ होता है, कहाँ होता है, लीफ पर होता है। वहां पे एक रिसेप्टर होता है जिसे फाइटोक्रोम कहते हैं। फाइटोक्रोम एक्चुअल में एक क्रोमोप्रोटीन होती है। फाइटोक्रोम के बारे में बहुत थोड़ा सा पढ़ सकते हो। ये क्या है, एक क्रोमो, क्रोमो का मतलब कलर, क्रोमोप्रोटीन है। फाइटोक्रोम क्या है, क्रोमोप्रोटीन है, कलर प्रोटीन है। इसकी दो टाइप होती है, हम नाम लिख देते हैं पीआर और पीएफआर। ये एक तरीके से स्टिमुलस भेजते हैं, मतलब इसकी दो फॉर्म होती हैं लीफ में, लीफ में या इवन सीड में भी होती है, क्योंकि उस पर भी इफेक्ट होता है फोटोपीरियोडिज्म का। और वो क्या करती है, एक केमिकल बनवाती है, हार्मोन फ्लोरिजन। हम कहते हैं फ्लोरिजन एक हाइपोथेटिकल हार्मोन है, अभी तक आइसोलेट हुआ नहीं, पर ये फ्लोरिजन क्या करता है, यहां से मूव करके जाता है सिग्नल लेके और इसको कन्वर्ट करता है किसमें, रिप्रोडक्टिव शूट। ये आपने इतना पढ़ना है, और आपने पढ़ना है कि कौन रिसीव करता है स्टिमुलस, फाइटोक्रोम। ये क्या है, एक तरह की कलर्ड प्रोटीन है, कलर होता है इसमें, इसलिए हम कहते हैं क्रोमोप्रोटीन, है ना। क्रोमो का मतलब कलर्ड प्रोटीन है। और ये प्रोटीन क्या करती है, यही प्रोटीन एक वेवलेंथ एब्जॉर्ब करती है, क्योंकि जब डे लेंथ चेंज होती है हमारे पास उसके हिसाब से वेवलेंथ पे ये काम करते हैं, तो ये वेवलेंथ एब्जॉर्ब करती हैं और उससे हमारे पास फ्लावरिंग होती है। तो ये टॉपिक है बेटा, फ्लावरिंग का मतलब है, ध्यान से सुने, Photoperiodism का मतलब ना सिर्फ एक्सपोजर ऑफ लाइट इंपॉर्टेंट है, that duration of exposure is also important, that is photoperiodism. यहां तक समझ आ गया, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक डील कर रहे हैं हम लोग इसमें, that is वर्नलाइजेशन, है ना, जिसमें हम लोग डील कर रहे हैं बेटा फोटोपीरियोडिज्म के बाद वर्नलाइजेशन, ठीक है। और आप देख सकते हैं ये चीज एनसीईआरटी ने भी बोला था जो शूट को लेकर, ये क्वेश्चन आया भी था, ठीक है। It is also interesting to note that while shoot apex modify होते हैं फ्लावरिंग के लिए, पर उस पर इंपैक्ट नहीं आता। परसीव का मतलब होता है फील करना, वो फील नहीं करते, है ना, फोटो पीरियड को वो फील नहीं करते। साइट ऑफ परसेप्शन मतलब जो पार्ट फील करता है वो हमारे पास क्या है, लीफ है। और देख रहे हैं दोनों लिखा हुआ है, लाइट और डार्क दोनों लिखा हुआ है, दोनों इंपॉर्टेंट है। हमने कहा था ना कि ना सिर्फ लाइट डार्कनेस भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद बोला कि hormonal substance is responsible for, ये हार्मोनल सब्सटेंस की जो बात कर रहा है that is florigen, और ये माइग्रेट करता है कहां से, लीफ से लेकर शूट एपेक्स में, और फ्लावर बनाता है, ठीक है, क्लियर। और जब ये तभी करेगा जब मुझे उसे सफिशिएंट फोटोमीटर मिलेगा, मतलब एलडीपी तभी करेगा जब घटता हुआ दिन मिलेगा, और सॉरी लॉन्ग बढ़ता हुआ दिन मिलेगा, एसडीपी तब करेगा जब उसको घटता हुआ डिक्रीजिंग डे लेंथ मिलेगी। ये हमने समझना है, ठीक है। अब आते हैं एक टॉपिक जिसका नाम है वर्नलाइजेशन। ना व्हाट इज वर्नलाइजेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना। व्हाट इज वर्नलाइजेशन ये समझना है हमने। देखो एनसीईआरटी ने एक डेफिनेशन दी है वर्नलाइजेशन को लेके, it is it is qualitative and quantitative quantitative requirement of of low temperature, जो फ्लावरिंग या कुछ और चीजें कंट्रोल कर सकता है ना। यहां पर दो टर्म है बेटा, एक है क्वालिटेटिव और एक है क्वांटिटेटिव। वर्नलाइजेशन क्या होता है ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्नलाइजेशन का मीनिंग है इट इज क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव का मतलब हाउ मच लो, कितना लो चाहिए मुझे, टेम्परेचर की क्वालिटी क्या होनी चाहिए, हाउ मच लो। हम कहेंगे बिलो टेन डिग्री या बिलो सेवन डिग्री, है ना, बिलो टेन या सेवन डिग्री सेल्सियस बोल देते हैं, चलो इतना लो। क्वांटिटेटिव का मतलब है कि कितने दिन के लिए, for few days at least, कुछ दिनों के लिए मुझे चाहिए, है ना। क्योंकि हम यहां पर ये कह रहे हैं बेटा, हम यहां पर अभी एक टॉपिक पढ़ेंगे, वहां इस बात को समझाएंगे आपको why it is written qualitative and quantitative, तो हम ये समझेंगे इस बात को कि इसका क्या मतलब है, ठीक है। एक एग्जाम्पल के थ्रू सारी पॉइंट्स क्लियर करेंगे। पहला तो ये समझो, क्वालिटी का मतलब कितना लो, क्वांटिटेटिव का मतलब है हम लोग बात कर रहे हैं कितने दिन के लिए। जैसे हम कहते हैं कि अभी विंटर चल रहा है तो एक कोल्ड वेव चल रही है, तो लगभग सात से दस डिग्री, जैसे मान लो आपके घर में अगर टेन डिग्री टेम्परेचर है या ट्वेल्व है, तो जो फील्ड होगी जहां पर प्लांट होगा वहां चार पांच डिग्री का डिफरेंस रहता है और कम होता है, तो वहां पर टेम्परेचर और कम होगा। तो हम कह रहे हैं कि क्वालिटेटिव मतलब कितना लो, हम कहते हैं सात से दस के आसपास, चलो ठीक है। क्वांटिटेटिव मतलब एक वीक तक वो कोल्ड वेव बनी हुई है, उससे क्या है, उससे क्या आता होता है, इफेक्ट होता है प्लांट पे और वो फ्लावरिंग के लिए उसे मैच्योर करता है। तो उस चीज को आज समझ रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे बेटा वर्नलाइजेशन में एक एग्जाम्पल के थ्रू, ताकि आपको ये सारी चीज समझ आ जाए, ठीक है। देखो ध्यान से बेटा, एक एग्जाम्पल ले रहे हैं वर्नलाइजेशन का, फ्लावरिंग से रिलेट करेंगे पर एग्जाम्पल के थ्रू। हम कहते हैं कि हम एक एनुअल प्लांट ले रहे हैं। What is annual, biennial और पेरिनियल, तीन टर्म होती है। एनुअल, एनुअल का मतलब एक सीजन में अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करना, समझ लो इस बात को। एक सिंगल सीजन में अगर लाइफ साइकिल कंप्लीट कर ले उस प्लांट को कहते हैं एनुअल, है ना। अगर दो साल ले, मतलब पहले साल हमने फर्स्ट ईयर ग्रो किया एंड सेकेंड ईयर उसे हार्वेस्ट कर लिया, हार्वेस्ट मतलब उसको कट कर लिया, उसको मतलब प्लांट को कट करके उसके फ्रूट ले लिए, तो उसे हम कहते हैं biennial. Perennial mango tree type से तीन चार साल ग्रो किया, हर साल फ्रूट आ रहे हैं, है ना, उसको हम पेरिनियल बोल सकते हैं। तो एनुअल प्लांट का एग्जाम्पल है वीट, ओट, बार्ले। ये फूड क्रॉप है क्योंकि खाना मिलता है। इनकी दो वैरायटी के बारे में पढ़ेंगे। इनकी दो वैरायटी हैं, एक वैरायटी का नाम है स्प्रिंग वैरायटी और एक वैरायटी का नाम है विंटर वैरायटी। विंटर वैरायटी, एक विंटर वैरायटी है और एक स्प्रिंग वैरायटी है। ध्यान से समझना जो समझाऊंगा आपको मैं, ठीक है। हम क्या करने वाले हैं उसको समझना। देखो हमारे पास ये समर है, यहाँ पे, यहाँ हमने समर लिख दिया, यहाँ मैंने विंटर लिख दिया, ठीक है। यहां मैं क्या लिखूंगा इस चीज को समझो। समर से विंटर के बीच में हमारे पास क्या आता है, ऑटम। सीजन की बात कर रहे हैं हम, इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। हमारे पास यहां क्या आएगा, स्प्रिंग आएगा, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं बेटा, इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो देख लेते हैं एक बार हम क्या बात कर रहे हैं। देखो ठीक है, अब देखो हम क्या बात कर रहे हैं, हम ये बात कर रहे हैं बेटा, ध्यान से देखना जो मैं यहाँ पे बात बताने वाला हूं आपको। हम ये बात कर रहे हैं, देखो समर से हमारे पास ऑटम, ऑटम से विंटर, विंटर से स्प्रिंग, स्प्रिंग से समर। ये हमारे पास एक सीजन का चार्ट है। अब देखना मैं क्या बताऊंगा आपको। सबसे पहले समझो इस वैरायटी के बारे में। हमारे पास गेहूं की, वीट की दो वैरायटी होती है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं विंटर वैरायटी की। किसकी बात कर रहे हैं? विंटर वैरायटी की। देखना इसको बात को इंपॉर्टेंट। हम बात कर रहे हैं winter variety. What is winter variety? Winter variety वो होती है गेहूं की जिसको हम कब बोते हैं? ऑटम में। इस विंटर वैरायटी का नाम ए रख देते हैं। तो ये जो ए वैरायटी है इसको ऑटम में बोते हैं। विंटर तक आते आते, विंटर तक आते आते ये एक छोटा प्लांट बन जाता है। विंटर में ग्रोथ रुक जाती है, यहां ग्रोथ स्टॉप हो गई, दोबारा से ग्रोथ उसमें स्टार्ट होती है, थोड़ा वो ग्रो करना स्टार्ट करता है। यहाँ स्प्रिंग, स्प्रिंग में ग्रोथ स्टार्ट होती है और मिड समर में उसमें फ्रूट रूट आ जाते हैं, उसको हार्वेस्ट कर लेते हैं। आप समझो मैंने क्या समझा। मैंने ये समझाया कि गेहूं की दो वैरायटी हैं, एक वैरायटी का नाम विंटर वैरायटी है। विंटर वैरायटी को एनसीईआरटी पढ़ना साथ के साथ, विंटर वैरायटी को हम कब सो करते हैं? ऑटम में। तो हमने क्या किया, विंटर वैरायटी को सो किया सोन इन ऑटम। किसमें सो किया बेटा? ऑटम में सो किया। उसके बाद वो कैसे डेवलप हो गया, देख रहे हो छोटा प्लांट, तो डेवलप इनटू, डेवलप इनटू कैसे? स्मॉल प्लांट। यहां तक समझ आ गई बात। अब क्या हुआ, विंटर में ग्रोथ रुक गई। विंटर में क्या हो गई, ग्रोथ स्टॉप हो गई, क्योंकि रुक भाई ग्रोथ तो होगी नहीं, इतनी ठंड पड़ रही है विंटर में। नॉर्थ इंडिया में उगाते हैं विंटर वैरायटी, इतनी ज्यादा ठंड है कि अब ग्रोथ हो ही नहीं रही। तो ग्रोथ कब रिज्यूम होगी? ग्रोथ रिज्यूम इन, दोबारा से हुई ग्रोथ, ग्रोथ दोबारा स्टार्ट हुई। देखो यहां बोया इसे, प्लांट आया थोड़ा सा, फिर उसमें क्या हुई, ग्रोथ रुक गई। तो ग्रोथ रुकने के बाद यहां विंटर में ग्रोथ नहीं हुई, फिर दोबारा से ग्रोथ हुई, तो ग्रोथ रिज्यूम आफ्टर विंटर, हम कह रहे हैं स्प्रिंग में। हम बेसिकली क्या कह रहे हैं, स्प्रिंग सीजन में फिर से गेहूं में ग्रोथ स्टार्ट हुई और फिर उसको हमने हार्वेस्ट कर लिया, हार्वेस्ट कर लिया मिड समर में। अब इस सब कहानी के पीछे क्या मेन पॉइंट है? मेन पॉइंट ये है कि इस विंटर में, ये जो एक्सट्रीम विंटर था उस पंद्रह दिन दस दिन का एक एक्सट्रीम विंटर आता है नॉर्थ में, वेस्टर्न, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से, जिसे आप पक्ष-, पश्चिमी विक्षोभ कहते हैं, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से यहां पर क्या आता है, एक कोल्ड वेव आती है, जैसी अभी चल रही होगी जैन में। तो वो जो कोल्ड वेव आई उस वजह से उस, उस टाइम का फायदा होता है उन वीट वैरायटी को। हमारे पास जो गेहूं की विंटर वैरायटी होती है उन्हें ऑटम में बोना कंपलसरी है, क्योंकि विंटर तक आते आते छोटा प्लांट आ जाए, ग्रोथ रुक जाएगी, लेकिन उन पर इफेक्ट आ जाएगा उस कोल्डनेस का। वो कोल्डनेस का इफेक्ट क्या है वो समझना है हमने। वो कोल्डनेस का इफेक्ट यहां है। सबसे पहले क्या इफेक्ट होगा बेटा, कोल्डनेस का इफेक्ट होगा इट प्रिवेंट।
It prevent precocious, NCERT लिखती है प्रीकॉशियस। प्रीकॉशियस का मतलब होता है early maturity, early maturity of plant, और वो सारे साथ मैच्योर करेंगे। मान लो हमने गेहूं का प्लांट जो था बो दिया, सो कर दिया, और वो जो है, वो जो है, ध्यान से सुनना बेटा, गेहूं का प्लांट हमने सो कर दिया, बो दिया, तो हमने ये देखा, इस चीज को समझो, हमने ये देखा गेहूं के प्लांट को बोने के बाद, सो करने के बाद हमने देखा कि विंटर में उसमें एक इफेक्ट आया। क्या इफेक्ट आया? वर्नलाइजेशन। वो इफेक्ट क्या है कि जब ये गेहूं के प्लांट थे, वीट के प्लांट थे, दे आर ऑफ, अ, मतलब डिफरेंट सिचुएशन, मतलब कोई जल्दी मैच्योर हो सकता था, कोई बाद में, लेकिन वर्नलाइजेशन की वजह से उन सब में मैच्योरिटी साथ होगी, किसी की अर्ली मैच्योरिटी नहीं होगी, और सारे एक ग्रोइंग सीजन के या मिड समर में साथ में फ्लावर करेंगे। तो हमने क्या किया, हमने क्या किया, ऑटम में बो दिया ताकि विंटर तक छोटा प्लांट आ जाए, उस पर उस ठंड का, कोल्ड का इफेक्ट हो जाए, है ना, वो जरूरी है और वो होनी भी चाहिए। हमने ना लिखा ना क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव। क्वालिटेटिव का मतलब एक कोल्ड वेव होनी चाहिए, पर वो एक दिन की ना हो कि आज कोल्ड वेव हो गई, कल एकदम बढ़िया, अ, सन निकल गया तो फिर ठीक हो गया, नहीं, कुछ दिन तक रहना चाहिए तभी इफेक्ट आएगा। और वो क्या प्रिवेंट करता है, एनसीईआरटी लिखते हैं इट प्रिवेंट प्रीकॉशियस। प्रीकॉशियस का मतलब होता है अर्ली मैच्योरिटी प्रिवेंट करता है। ठीक हो गई बात। तो यहां पर हमने कौन सी वैरायटी की बात करी, विंटर वैरायटी की। लेकिन नॉर्थ इंडिया में हम स्प्रिंग वैरायटी नहीं बोते, क्योंकि स्प्रिंग वैरायटी के साथ दिक्कत यह है कि स्प्रिंग वैरायटी जो है हमारे पास, उसको हम यहां बोलते हैं after winter, sown after winter, उसको विंटर के बाद बोते हैं स्प्रिंग में, और फिर उसको समर में, मिड समर में हार्वेस्ट करते हैं। इसका थोड़ा सा प्रोडक्शन कम होता है, ठीक है, इसका प्रोडक्शन थोड़ा सा कम होता है, मतलब कम होता है, इसलिए हम इसको नहीं ग्रो करते नॉर्थ इंडिया में। नॉर्थ इंडिया में वीट की, ओट की, बार्ले की विंटर वैरायटी बोई जाती है, जिनको ऑटम में बो देते हैं और ऑटम में छोटा प्लांट बन जाता है। उस पर उस विंटर का इफेक्ट होता है। विंटर का इफेक्ट क्या करता है, उसको रेडी करता है, मैच्योर करता है, भाई तुम सारे साथ में फ्लावर करोगे, इस तरह का इफेक्ट ले आता है उसमें। फिर वो दोबारा ग्रोथ होती है तो उसमें फ्लावर आते हैं। वर्नलाइजेशन एक्चुअल में कोल्ड ट्रीटमेंट है जो फ्लावरिंग सीड जर्मिनेशन पर इंपैक्ट डाल सकता है। यहां तक समझ आ गया, क्लियर है? ठीक है। अब जरा ये देखो, इसके बाद की बात करते हैं। अब इसका मतलब ये मैंने समझ लिया, आप एनसीईआरटी पढ़ो, यही लिखा हुआ है, एनसीईआरटी ने लिखा है if winter variety is sown after winter they are failed to flower. क्यों? क्योंकि इफेक्ट नहीं हुआ। सब, समझ आया क्या बोल रहा हूं मैं? If, if winter variety is sown after winter, winter में बोलो तो सीड जर्मिनेट नहीं करेगा, सोन आफ्टर विंटर तो वो क्या नहीं करेगा, फ्लावर फेल टू फ्लावर, क्योंकि इफेक्ट ऑफ वर्नलाइजेशन नहीं हुआ। उसके लिए छोटा प्लांट बनना जरूरी है, इसलिए कब बोलते हैं उसको, ऑटम में। क्लियर हो गया? ठीक है। अब हम बात कर सकते हैं बाइनियल प्लांट की। एनसीईआरटी कहती है यार बाइनियल भी एग्जाम्पल है। बाइनियल में हमारे पास क्या आता है बेटा, बाइनियल प्लांट जो होते हैं वो क्या होते हैं, पहले सीजन में ग्रो करते हैं, उन्हें फर्स्ट सीजन में ग्रो करते हैं और फिर सेकंड सीजन में उनमें फ्लावर आता है। ऐसे प्लांट जो हैं उनमें फिर फ्लावर आता है। ऐसे प्लांट का एग्जाम्पल है हमारे पास कैरेट भी है, ठीक है, और इवन हमारे पास कैबेज है, ठीक है, और बीट रूट वगैरह है। ये हमारे पास बेटा अब इसके एग्जाम्पल हैं बाइनियल प्लांट के। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इन बाइनियल प्लांट को, जैसे मान लो मैं सेम चीज अगर आपको दिखाऊं, यहाँ पे समर लिखूं ऐसे, मैंने यहाँ पर विंटर लिख दिया और इस तरीके से मान लो मैंने इन बाइनियल प्लांट को यहाँ पर कहीं सो कर दिया, यहाँ पर, यहाँ पर सो कर दिया कहीं पर, तो ये वाला विंटर तो वो ग्रोथ कर करेंगे सिंपल, लेकिन जब सेकेंड टाइम विंटर क्रॉस करेंगे, ये वाला फर्स्ट टाइम में तो ग्रोथ कर रहे थे, सेकेंड टाइम में जब विंटर क्रॉस करेंगे और उनको जब फोटो पीरियड चाहिए होगा वो फ्लावर कर जाएंगे। तो एनसीईआरटी ने लिखा है कि बाइनियल पीरियड क्या, बाइनियल प्लांट क्या होगा इन सेकेंड सीजन में, इन सेकेंड सीजन में, सॉरी हम ये कह रहे हैं बेटा, हम ये कह रहे हैं कि बाइनियल प्लांट में जब भी उनको, एक तो सेकंड सीजन भी बोल सकते हो, फर्स्ट भी बोल सकते हो, क्योंकि इसको तो फर्स्ट में मिल गया। मान लो कोई बाइनियल यहां से ग्रो करते, एक बार इसको और क्लियर करते हैं, नहीं तो कंफ्यूजन रह जाती है बेटा इसमें बाइनियल को लेके। एक बार सुन लो ध्यान से, बाइनियल प्लांट में हम क्या करते हैं समझ लो इस बात को। मैं इसको मान लो यहां शो कर रहा हूं, ध्यान सुनो, इसको मैं यहां शो कर रहा हूं, तो ये ऐसे क्रॉस करेगा, जैसे ही विंटर आएगी उस पर इफेक्ट आ जाएगा वर्नलाइजेशन का। यहां शो करोगे तो इफेक्ट आ जाएगा वर्नलाइजेशन का, वर्नलाइजेशन का इफेक्ट आ जाए और फिर उसकी ग्रोथ पूरी होने के बाद फोटो पीरियड मिल जाए तो वो फ्लावर कर जाएंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि वर्नलाइजेशन के बाद, आफ्टर वर्नलाइजेशन, आफ्टर वर्नलाइजेशन चाहे किसी भी सीजन में हो, दे फ्लावर, दे फ्लावर व्हेन क्या हो, व्हेन प्रॉपर फोटो पीरियड हो, प्रॉपर उनका क्या हो, फोटो पीरियड। तो बाइनियल प्लांट के लिए याद रखो, उन पर भी उस कोल्डनेस का इफेक्ट होता है। कोल्डनेस मतलब कोल्ड टेम्परेचर का, पहले सीजन में ग्रो कर रहे थे, कोल्ड का इफेक्ट मिल गया, ग्रोथ पूरी की, फोटो पीरियड मिला, फिर फ्लावर करेंगे। तो इसका मतलब इसको अलग-अलग मत समझना कि भाई कुछ प्लांट वर्नलाइजेशन से फ्लावर करते हैं, कुछ फोटो पीरियोडिज्म से, ये समझना दोनों रिलेट कर सकते हैं। दूसरी बात बेटा, इसका मतलब मुझे कंपेयर करना चाहिए एक बार किसको, वर्नलाइजेशन को किससे, फोटो पीरियोडिज्म से, इससे कंपेयर करना चाहिए। वर्नलाइजेशन को किससे कंपेयर करना चाहिए, फोटो पीरियोडिज्म से। ध्यान से सुनना बेटा, अगर आपको याद हो फोटो पीरियोडिज्म का इफेक्ट, इसका इफेक्ट किस पे होता है, इफेक्ट अकर ऑन कहां होगा, मैच्योर लीफ पर। इसका इफेक्ट मैच्योर लीफ पर होता है। इसका इफेक्ट कहां होगा, इफेक्ट ऑन, कहां इफेक्ट कराएंगे इसका, इसका इफेक्ट कराएंगे बेटा, इसका इफेक्ट कराएंगे, ध्यान से सुनेंगे, इसका इफेक्ट कराएंगे ऑन डिवाइडिंग सेल, चाहे आ, मतलब क्योंकि छोटा प्लांट है ना उसमें मेरिस्मेटिक सेल्स थे, वहां पर कराएंगे। ये क्या करता है बेटा, ये प्लांट को हेल्प करता है, help plant to get mature, help plant to get mature for flowering, ये उसको तैयार करता है फ्लावरिंग के लिए। और ये फोटोपीरियोडिज्म क्या करता है, इट इंड्यूस फ्लावरिंग, ये फ्लावर स्टार्ट करा देता है, मतलब ये फ्लोरल बड बनवा देता है। तो दोनों में फर्क है, ये तैयार कर रहा है, ये फ्लावर ला रहा है, दोनों बातों में फर्क है बेटा। यहां हम कई बार हार्मोन जो लिख देते हैं जो बनता है कोल्डनेस की वजह से, दैट इज वर्नलिन, यहां पर हम हार्मोन लिख देते हैं फ्लोरिजन। दोनों हाइपोथेटिकल है, आज तक आइसोलेट नहीं हुए। क्लियर हो गई बात, दैट इज कंपैरिजन दोनों में, ठीक है, क्लियर। मैंने एक प्लांट हार्मोन बताया था जो लॉन्ग डे प्लांट और वर्नलाइजेशन दोनों के इंपैक्ट को, मतलब उसकी उनकी जगह मैं दे सकता हूं, उसका नाम मुझे बताना कि कौन से ऐसे हार्मोन है जिनको दे सकते हैं। आप देख लो, मैं इन लाइनों को बोल रहा था जो बच्चों को परेशान करती हैं, qualitative, quantitative and it prevent precocious development, है ना, क्लियर। और ये आपके पास विंटर वैरायटी की बात कर रहे हैं एनसीईआरटी में, देख रहे हो, अगर मैं उसको स्प्रिंग में लगा दूंगा तो normally fail to produce flower, उसको मुझे कहां लगाना पड़ेगा, प्लांटेड इन ऑटम में लगाना पड़ेगा। वो जर्मिनेट करता है, विंटर में छोटे प्लांट आ जाते हैं, वो ग्रोथ रिज्यूम करता है स्प्रिंग में, मतलब विंटर में ग्रोथ रुक गई, एंड हार्वेस्ट करते हैं मिड समर में। ये चीज आपको समझनी है, क्लियर, ये चीज आपको समझनी है एनसीईआरटी से, ठीक है, क्लियर, समझ आ गई बात। अब एक लास्ट टॉपिक जिसका डिस्कशन है हमारे पास, सीड डॉर्मेंसी। सीड डॉर्मेंसी में कुछ गड़बड़ रहती है कॉन्सेप्ट में, बच्चे कई बार समझ नहीं पाते ये बातें। देखो क्या है बात, सीड डॉर्मेंसी का मेन मतलब है कि इनएबिलिटी, इनएबिलिटी टू जर्मिनेट, कोई सीड जर्मिनेट ना करे, उस इनएबिलिटी को सीड डॉर्मेंसी कहते हैं। इसके दो रीजन हो सकते हैं, हम नॉर्मली एक ही रीजन पे बात करते हैं, तो एक रीजन तो एक्सटर्नल हो सकता है। एक्सटर्नल का मतलब हुआ कि कंडीशंस फेवरेबल नहीं है, बाहर की कंडीशंस ठीक नहीं है, नॉट फेवरेबल। तो हम क्या करते हैं बेटा, सीड डॉर्मेंसी में एक्सटर्नल कंडीशंस की बात नहीं करते, नॉर्मली हम ये बोलते हैं it is inability to germinate even if, even if favourable condition is present. मतलब हम ये बोलते हैं कि सीड डॉर्मेंसी हमारे पास क्या है, सीड डॉर्मेंसी हमारे पास, बेटा सब लोग बचपन में क्रिकेट खेलते हैं, हम भी खेलते थे, इसलिए पकड़ लेते हैं ऐसे, है ना, ठीक है, क्लियर। तो रिफ्लेक्स ठीक होते हैं ना। हम कहते हैं in it is inability to germinate. तो रीजन क्या है, एक्सटर्नल इसको नहीं लेंगे, तो हम ये बोलेंगे, हम ये इसको हटाई देंगे, हम ये कहेंगे Seed dormancy is, it is inability to germinate even if favourable condition is present. बाहर सब कुछ ठीक है, पानी है, सनलाइट है, सब कुछ है, वो जर्मिनेट नहीं कर रहा, उसको सीड डॉर्मेंसी कहते हैं। नॉर्मली हम एक्सटर्नल नहीं लेते, ठीक है, नॉर्मली नहीं लेते। तो हम क्या कहेंगे, इसका रीजन क्या है बेटा? इसका मेन रीजन क्या है? एंडोजीनस। इसका मेन कारण कहां पर है? मेन रीजन इंटरनल है, जिसको आप क्या बोल सकते हो? एंडोजीनस। क्या बोल सकते हो? एंडोजीनस। तो मेन रीजन इंटरनल है, जिसे आप एंडोजीनस बोल सकते हो, इंटरनल और एंडोजीनस रीजन बोल सकते हो। चलो अगली बात समझ लेते हैं, ये बात तो बढ़िया लगी, इंटरनल है। अब ये इंटरनल रीजन क्या हो सकते हैं, तो हम नेक्स्ट बात कर सकते हैं reason of seed dormancy. Seed dormancy का रीजन क्या हो सकता है? मान लो आपने ये कोई सीड बना दिया, सीड के बाहर एक लेयर होती है जिसे सीड कोट कहते हैं, सीड कोट कहते हैं, ठीक है। ये इसमें एम्ब्रियो है, यहां पर ये मान लो ये एम्ब्रियो है, this is embryo and this is seed coat. Hard होता है काफी है, ठीक है। सबसे पहला रीजन हम ये कह रहे हैं, सबसे पहला रीजन ही ये कह रहे हैं कि सीड कोट इतना हार्ड है कि उसमें से प्लांट निकल ही नहीं पा रहा, तो उसको सॉफ्ट करना पड़ेगा अगर डॉर्मेंसी तोड़नी है। पहला रीजन ये हो गया। दूसरा रीजन ये हो सकता है कि अभी एम्ब्रियो पूरी तरह से डेवलप नहीं करा। अगर आप गांव में जाएंगे तो वहां पर गेहूं की जो वैरायटी होती है, जिनको इस साल जिनसे जिनको उगाया होता है, मतलब जिनके सीड हमें मिले होते हैं, उसको एक साल रोक लेते हैं, जो पिछले साल स्टोर किया तो उसको सो करते हैं। इसका मतलब उसको टाइम देते हैं कि वो डेवलपमेंट पूरी हो जाए। कई बार सीड बन जाता है, एम्ब्रियो की डेवलपमेंट पूरी नहीं हुई होती, तो टाइम देना है। तो यहां पर हम कहते हैं कि एम्ब्रियो की डेवलपमेंट अभी कंप्लीट नहीं है, embryo is not developed completely, पूरी तरीके से डेवलप नहीं हुआ। थर्ड हम कहेंगे हो सकता है कोई केमिकल हो इसमें, जो केमिकल इसको जर्मिनेट ना करे, जैसे कि हम कह सकते हैं फिनोलिक एसिड, कोई केमिकल दे दो आप, पैरा एस्कॉर्बिक एसिड, और नेचुरली अगर हम बात करें एक होता है मेरे पास ए बी एब्सिसिक एसिड, है ना। ये एक तरीके के सीड जर्मिनेशन में इनहिबिटर की तरह काम करते हैं, ये जर्मिनेट नहीं करने दे सकते। यहां तक समझ आ रहा है बेटा? तो ये सब रीजन है हमारे पास कि सीड डॉर्मेंसी है, मतलब सीड डॉर्मेंसी जो है ये इस वजह से है, है ना, इस वजह से है। Clear? Phenolic acid, para ascorbic acid, abscisic acid, इनकी वजह से सीड डॉर्मेंसी है। अब क्वेश्चन ये है कि सीड डॉर्मेंसी नेचर कैसे तोड़ेगी, तो हम ये बोल सकते हैं how to break seed dormancy, seed dormancy कैसे तोड़ी जाए।
सीड डॉर्मेंसी को कैसे तोड़ा जाए ये देख लेते हैं। सबसे पहले मान लो मैं आर्टिफिशियल बताता हूं। आर्टिफिशियल मतलब हम तोड़ना चाह रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि सीड डॉर्मेंसी तोड़ जाए, हमारे सारे सीड का जर्मिनेट कर जाए। दूसरा ये नेचुरल तो होती ही होगी ना, नेचर भी तो तोड़ेगी, नहीं तो सीड कैसे जर्मिनेट करेगा। आप क्या कर सकते हो, आप अगर उसका सीड कोट हार्ड है तो नाइफ से काट दो, ठीक है, हमारे पास किसी रफ सरफेस पे उसको रब कर दो। तो हम क्या कर सकते हैं बेटा, use of knives, rough surface. पर नेचर ऐसा तो नहीं कर सकती। नेचर क्या करेगी, सीड कोट को ब्रेक करने के लिए कर रहे हैं ये हम। नेचर क्या करेगी, नेचर ये करेगी बेटा, नेचुरल क्या करेंगे, use of knife, rough surface. Nature क्या करेगी, नेचर कहेगी कि इसको पास करो, पास थ्रू इंटेस्टाइन, किसी एनिमल के इंटेस्टाइन से पास करो, इसलिए फ्रूट बनाते हैं वो, ताकि क्या हो, सीड कोट सॉफ्ट हो जाए, या बेसिकली सीड नई जगह फैले, इसलिए सीड वो फ्रूट बनाते हैं, या उस पर माइक्रोब्स एक्ट करें, कुछ बैक्टीरिया एक्ट करें, ऐसा हो सकता है नेचुरली। हम ऐसा कर सकते हैं बेटा, जीए, जिबरलिक एसिड और नाइट्रेट, ये केमिकल है, ये ब्रेक करते हैं seed dormancy, break seed dormancy, मतलब इनहिबिटर्स के अगेंस्ट काम करते हैं। अब यहां पर क्या होगा, आपको क्या करना है, कोल्ड टेम्परेचर देना है। नेचर कोल्ड टेम्परेचर से इनहिबिटर बाहर निकल जाते हैं कई बार, इनहिबिटर लीच आउट। यहां तक समझ आ रहा है? तो कुछ केमिकल्स के थ्रू आप कर सकते हो, ये चीज समझ आ रहा है। तो सीड डॉर्मेंसी बेटा आपको देखो, आप आर्टिफिशियल बहुत सारे तरीके हैं, है ना, उसको पानी में डाल दिया या कुछ टाइम के लिए उसको प्रेशर दे दो, कुछ भी कर सकते हैं ऐसा रफ उसके सीड कोट को लेके। एम्ब्रियो के लिए तो टाइम देना पड़ेगा। इनहिबिटर को क्या करोगे, कोल्ड वाटर में रखोगे, लीच कर जाएगा, है ना, तो कोल्ड वाटर में रख सकते हैं। नेचर भी उसमें कोल्ड टेम्परेचर दे सकती है, तो कोल्ड वाटर में वो क्या होता है, ये हो गया। अब यहाँ पे कोल्ड टेम्परेचर देने से अगर जर्मिनेशन बढ़ती है, that is vernalisation ना, तो उस पर भी काम कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारे पास सीड डॉर्मेंसी। यहां से क्वेश्चन आया था रिसेंट ईयर में, आप चेक करेंगे आपको बन जाएगा, और एनसीईआरटी से पढ़े, ये रिसेंटली ऐड हुआ है, एक दो साल में इस टॉपिक को ऐड हुए, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा, कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, है ना, एक दो क्वेश्चंस पे डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या है NEET का, क्या रहता है, है ना। हम लोग चाहते हैं क्वेश्चंस डिस्कस करना, टाइम का थोड़ा सा इशू रहता है, लेकिन बेटा जो पढ़ाते हैं उससे बनेगा, आप खुद से भी सॉल्व करें, सभी हम कराएंगे तो फिर आप कैसे करोगे। हमारा तो मतलब मेन पर्पस ही ये होता है कि आपको सारी चीजें पढ़ाई जाए, है ना, उस तरह का पर्पस है। चलो, fruit and leaf drop question है बेटा, पढ़ लेते हैं इसको एक बार। क्वेश्चन है, fruit and leaf drop at early stage can be prevented by.
है ना। अगर आप ध्यान से याद करो कि फ्रूट और लीफ को गिरना हम किसमें रोक सकते हैं, आप पढ़ेंगे एनसीईआरटी में लिखा हुआ है auxin can prevent abscission of हमारे पास किसका, यंग लीफ एंड फ्रूट। तो अर्ली स्टेज का मतलब यंग हो गया, तो इसलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा बेटा, ऑक्सिन आ जाएगा, ठीक है, क्लियर। उसके बाद यू आर, हमें कंफ्यूजन इन दोनों में हो सकती थी, लेकिन इसमें बेटा लीफ और फ्रूट लिखा है, उसमें फ्लावर भी लिखा है एथिलीन में, है ना, एनसीईआरटी में। You are given a tissue with its potential for differentiation and artificial culture, ये कैलस की बात कर रहा है, है ना। तो आप कौन सा मीडियम उसमें यूज करोगे, तो कौन सा यूज करते हैं, ऑक्सिन और साइटोकाइनिन। तो मेरे पास देखो कहां पर है ऑक्सिन, देखो ऑक्स, ये आई ए ऑक्सिन है एंड जिबरलिन नहीं, ये सेकंड आंसर आएगा, auxin and cytokinin. Auxin and abscisic acid नहीं, जिबरलिक एसिड एंड नहीं, ठीक है, क्लियर, इजिली आप बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फाइटोक्रोम इज, हमने पढ़ा भी है ये फाइटोक्रोम क्या है, ये 2016 में आया था, इज अ क्रोमोप्रोटीन, एक ऐसी प्रोटीन है जिसमें कलर होता है। नाउ लिपोप्रोटीन बेटा ये वो होता है जैसे हमारी बॉडी में एचडीएल एलडीएल वो चीज होती है, ठीक है। ग्लाइकोप्रोटीन हमारे पास, हम क्या करते हैं बेटा, बहुत सारे मतलब हम मॉडिफाइड फॉर्म बनाते हैं उसकी प्रोटीन की, वो उसमें डाल सकते हैं। ये करता कौन है, गोल्जी बॉडी। तो आंसर यहां पर हमारे पास क्या आएगा, क्रोमोप्रोटीन आ जाएगा, क्लियर। नाउ अवीना कर्वेचर टेस्ट देख रहे हो, Avena coleoptile curvature test bio से आ गया, ये किसका है, ऑक्सिन का। अब ethylene G A three A B A I A क्या है, ये ऑक्सिन है। तो देखो किसका था ये, NEET two one two thousand sixteen का क्वेश्चन है, है ना, ठीक है। अब आ जाओ जरा और देख लेते हैं, ऑक्सिन कैन बी, देख रहे हो 2015 में भी सेम क्वेश्चन आ गया है, Avena coleoptile curvature test, auxin का बायोएसे ये है। अब देखो पोटोमीटर तो आएगा नहीं, ये, ये भी नहीं आएगा, हाइड्रोपोनिक उसमें मिनरल न्यूट्रिशन में, ठीक है। व्हाट कॉज द, अब नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स यहाँ पे, what cause the green plant expose to light only on one side bend towards the source of light as it grow, auxin बन जाता है। देखो हम लोग क्या करते हैं बेटा, किसी प्लांट में बेंडिंग तब होती है जब उसके अपोजिट साइड में ऑक्सिन या लाइट है, अपोजिट साइड में ऑक्सिन ज्यादा बन जाता है, तो यहाँ लेंथ बढ़ जाती है सेल की, ठीक है। तो हम कह रहे हैं light stimulate the plant cell on the lighted side, lighted side नहीं, auxin accumulate on the shaded side, और ये वाला सही लग रहा है, अगला देख लेते हैं। पर देखो हम क्या करते हैं, देखो जब हम ऑप्शंस पढ़ते हैं तो ऑप्शन पढ़ते वक्त हम अपने आंसर खोज रहे होते हैं। जब मुझे आंसर मिल जाता है उसके बाद मैं बाकी भी पढ़ के चेक करता हूं क्या उसमें गड़बड़ है, क्योंकि कभी भी आंसर बनाते वक्त ये मत खोजो सही क्या है, पहले ये खोजो कि ये गलत क्यों है। जैसे ये क्यों गलत है, मैंने कहा ये कह रहा है लाइटेड साइड, लाइटेड साइड ये होगी, यहां ऑक्सीजन नहीं बनता, अपोजिट साइड में बनता, तो सेकंड ठीक लग रहा है। Green plant need light to perform photosynthesis, इससे क्या लेना देना, हम ऑक्सीजन की बात कर रहे हैं। Seek light because they are phototropic, ठीक है, ज्यादा बेटा बेटर बी बन रहा है, है ना, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं हम लोग।
ये देखो टिपिकल ग्रोथ कर्व, हमने क्या पढ़ा था बेटा, हम सिग्मोइड पढ़ रहे थे, हमने सिग्मोइड पढ़ा था ना, ग्रोथ कर्व दो ही पढ़े हैं, एक तो सिग्मोइड पढ़ा था और एक कौन सा पढ़ा था हमने, एक पढ़ा था ये, हमने कहा था मैक्सिमम ये वाला होता है। नेक्स्ट है हमारे पास a few normal seedling of tomato were kept in a dark room, ठीक है, after a few days they were क्या है, found to be have become white colour. देखो ये क्या कह रहा है, ये सीड कह रहा है, ये हमने सीड ले लिया, इस सीड को मैंने डार्क में रखा तो इसका ये पार्ट व्हाइट हो गया। ये मैंने आपको पढ़ाया था उसमें प्लास्टिसिटी में, मैंने कहा था व्हाइट होने का मतलब क्या है, इटियोलेशन, है ना, इटियोलेशन, सफेद रह जाता है, क्लोरोप्लास्ट डेवलप नहीं होते, तो वहां पर क्या आ जाएगा मेरे पास, इटियोलेटेड आ जाएगा, सी आ जाएगा। ये चीज समझ आ गई बेटा। अब आ जाओ जरा नेक्स्ट, ये देख लो, which of the following growth regulator known as stress hormone. Stress hormone हमारे पास क्या आएगा, एब्सिसिक एसिड। ये चीज समझ आ रही है बेटा। During seed germination it stored food is mobilised by, ये देखो बच्चे यहां पर दो चीजें, यहां पर सीड जर्मिनेशन लिख रहा है, सीड जर्मिनेशन में हम कहते हैं कि वो क्या तोड़ रहा है, सीड डॉर्मेंसी ब्रेक कर रहा है हार्मोन। और सीड डॉर्मेंसी ब्रेक करने के लिए दो हार्मोन लिखे हुए हैं, एक इथिलीन लिखा हुआ है और एक लिखा हुआ है जीए। तो हम जीए मार्क करेंगे क्योंकि वो स्टोर्ड फूड की बात कर रहा है, स्टार्च को तोड़ रहा है। याद करो जीए किसको तोड़ता था, स्टार्च को, तो आंसर आ जाएगा जिबरलिन। तो ये हमने बेटा क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं और मैं आपको फिर बोल रहा हूं कि हम जब आंसर्स बनाते हैं तो उसमें रॉन्ग खोजते हैं, ठीक है। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। तो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में मिलेंगे और उसको बेटा प्रॉपरली एनसीईआरटी से पढ़ेंगे, आपको एग्जैक्टली बता दिया जाएगा कि ये क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो तब तक आप पढ़ते रहिए और प्रॉपरली सब कुछ रिवाइज करिए।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.